हेलो दोस्तों, welcome to Gtech poly. तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बेहतरीन, जबरदस्त और जिंदाबाद होंगे। तो स्वागत है आप सभी का इस ब्यूटीफुल सेशन में production technolgy के। तो कैसे हैं सभी लोग, एक बार सब लोग बताएंगे फटाफट से कमेंट बॉक्स में क्या हाल चाल है आप लोगों के। Very good morning to all of you. Good morning Abhishek, Vasu, Anurag, Satish, Abhishek, Surdeep, Ram, कैसे हैं सभी लोग? फटाफट सब लोग बताएंगे। Very good morning to all of you. क्या मैं सबको विजिबल हूं और ऑडिबल हूं? क्या मैं सभी को ऑडिबल और विजिबल हूं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था कि कटिंग टूल क्या होते हैं और कटिंग टूल के मटेरियल क्या होते हैं, जिसमें मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताए हुए थे कि क्या क्या पूछ सकता है आपके एग्जाम में। तो आज जो हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं दोस्तों, जो आपका अगला टॉपिक है, यानी जो आपका अगला चैप्टर है Lathe, Lathe क्या है उसके बारे में डिटेल में हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, ठीक। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ पे जो Lathe में आप लोगों को पढ़ना है, क्या क्या पढ़ना है एक बार डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो ध्यान दीजिए, यहाँ पे सबसे पहले पढ़ना है कि प्रिंसिपल ऑफ टर्निंग क्या है। सबसे पहले पढ़ना है प्रिंसिपल ऑफ टर्निंग, डिस्क्रिप्शन पढ़ना है और वेरियस पार्ट का, किसका, जो lathe machine के बहुत सारे पार्ट्स होते हैं उसके बारे में। क्लासिफिकेशन पढ़ना है और क्या पढ़ना है, स्पेसिफिकेशन पढ़ना है दोस्तों इसमें। ठीक है, क्या क्या ड्राइव और ट्रांसमिशन यूज होते हैं। ड्राइव और ट्रांसमिशन दोस्तों कुछ अलग नहीं है, जो आपने थ्योरी ऑफ मशीन में पावर ट्रांसमिशन सिस्टम पढ़ा है, belt drive, gear drive, pulley drive, यही सारी चीजें इसमें भी यूज होती हैं। फिर पढ़ना है वर्क होल्डिंग डिवाइस, कार्यखंड को पकड़ने के लिए कौन कौन सी डिवाइस यूज की जाती हैं। ठीक है, फिर Lathe के टूल के बारे में पढ़ना है, उनका नोमेनक्लेचर, ये तो मैंने आपको लास्ट क्लास में पढ़ा दिया कि सिंगल पॉइंट कटिंग टूल क्या होते हैं। कुछ ऑपरेशन जो परफॉर्म किए जाते हैं किस पे, lathe machine पे, प्लेन टर्निंग, स्टेप टर्निंग हो गया आपका, फेसिंग हो गया, पार्टिंग हो गया, taper turning, drilling, boring, reaming, जितने भी ऑपरेशन परफॉर्म किए जाते हैं सबके बारे में। ठीक है, उसके बाद पढ़ना है दोस्तों कुछ पैरामीटर होते हैं, जैसे कटिंग स्पीड हो गया, फीड हो गया, डेप्थ ऑफ कट हो गया, इसके बारे में। ठीक, साथ ही साथ में पढ़ना दोस्तों स्पीड रेशियो क्या होता है, ये सारी चीजें। बाकी और आगे आपके जो आगे पढ़ना दोस्तों, इसमें Lathe में एसेसरीज क्या क्या यूज होती हैं और डिस्क्रिप्शन पढ़ना है किसका, capston एंड turret Lathe का। ठीक है, तो एक बार सभी लोग फटाफट से सेशन को दोस्तों के साथ में शेयर कर देंगे। मैं आपके लिए बहुत ही एक्साइटिंग चीज लेकर के आ जाया हूं दोस्तों, उससे आपको बहुत सारी चीजें क्लियर होने वाली है। ठीक है, तो बात करें दोस्तों, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे इंट्रोडक्शन, Lathe होता क्या है, Lathe होता क्या है। ठीक है, तो ध्यान दीजिए दोस्तों, Lathe क्या होता है, एक मशीन टूल होता है जिसकी सहायता से हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारे ऑपरेशन को परफॉर्म करवाते हैं। किस पे, वर्क पीस पे।
बहुत सारे वर्क पीस, जैसे मान लीजिए क्या हो गया आपका, इधर देखिए आप लोग, जैसे क्या हुआ दोस्तों, ये आपका कोई वर्क पीस है, ठीक है, ये एक वर्क पीस है, इस पे क्या करना है आपको, बहुत सारे ऑपरेशन को परफॉर्म करवाना है, ठीक है। टर्निंग हो गया, ड्रिलिंग हो गया, बोरिंग हो गया, रीमिंग हो गया, तो इन सभी ऑपरेशन को हम क्या करते हैं, lathe machine पे आसानी से परफॉर्म करवा लेते हैं। आप बगल में देख रहे होंगे दोस्तों कुछ ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है यहाँ पे। ये जो टूल है आपका, ये जो टूल है, ये टूल क्या कर रहा है, इस डायरेक्शन में मोशन कर करके क्या कर रहा है दोस्तों, टर्निंग कर रहा है। ये जो देखिए कुछ निकल के गिर रहा है यहाँ पे, इसको हम लोग क्या कहते हैं, चिप्स कहते हैं, चिप्स बोलते हैं। ये वर्क पीस यहाँ पे बंधा हुआ है दोस्तों, ये वर्क पीस, ठीक है। अच्छा अच्छा, कबीर, कबीर की बिल्कुल अलग डिमांड रहती है, सबसे अलग डिमांड रहती है कबीर की, ठीक है। ये आपका क्या होता है दोस्तों, टूल होता है। ये क्या करता है, कटिंग ऑपरेशन को, कटिंग ऑपरेशन को परफॉर्म करता है, टूल परफॉर्म करता है। दोस्तों मैं आपको एक दुनिया में लेके चलता हूं, और वो दुनिया क्या है ध्यान से देखिए। यहाँ पे वो दुनिया कुछ इस प्रकार से है। इधर देखिए, सब लोग सामने देखेंगे, अपनी निगाहों को अब सामने दिखा लगाएंगे। अब मैं कुछ आपको दिखाने जा रहा हूं यहाँ पे। अब लोग, आप लोग यहाँ पे सामने देखिए दोस्तों, इधर देखिए, सबसे पहले ध्यान से देखिए, ये आपका दोस्तों एक lathe machine है। इधर देखिए पूरा पूरा, फिर से देखिए, फिर से, ये क्या है, पूरा का पूरा एक lathe machine है, ठीक है। ये पूरा का पूरा lathe machine है। सारी चीजें देखते चलिए, मैं बहुत सारी चीजें बताता हूं दोस्तों। देखिए ध्यान से, इधर पूरा पूरा देख लिए, एक बार देख लीजिए, फिर मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं आपके सामने। इधर देखिए, इधर देखिए, इसको क्या बोलते हैं, टेल स्टॉक बोलते हैं हम लोग इस वाले पार्ट को। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लेथ की बेड बोलते हैं। इसको क्या, इन सबको क्या बोलते हैं दोस्तों, ये जो आगे वाला हिस्सा होता है इसको हम लोग क्या कहते हैं, हेड स्टॉक बोलते हैं। आगे वाले पार्ट को हम लोग हेड स्टॉक बोलते हैं। और ये क्या होता है आपका, इधर देखिए, इस वाले पार्ट को दोस्तों हम लोग क्या कहते हैं, इस वाले पार्ट को जो होता है इसको हम कैरियज बोलते हैं, ठीक है। और देखिए, और देखिए, आगे देखते रहिए, अभी ऑपरेशन भी परफॉर्म होगा दोस्तों, देखते रहिए सब लोग। देखिए इधर देखिए, इधर देखिए, अब देखिए, अब देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे, देखिए देखिए आगे देखिए, देखते रहिए।
मजा आ रहा है कुछ? ये देखिए एक वर्क पीस इन्होंने लिया हुआ है और उस वर्क पीस को इन्होंने मेजर किया जो उसके डिजायर डायमेंशन की नहीं है। अब वो लेके जा रहे हैं उस पर क्या करने के लिए, ऑपरेशन परफॉर्म करवाने के लिए। आगे देखिए थोड़ा सा, देखिए इन्होंने क्या किया, चक पे उसको बांधा। इन्होंने क्या किया, इस चक पे उसको बांधा। अभी ये अलाइंड नहीं है, अब ये अलाइंड नहीं है तो इन्होंने क्या किया, फिर से चक्की लगा करके, चक्की लगा करके उसको अलाइंड किया और बांधा। उसके बाद ये टूल गया क्या करने के लिए, ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए। ये टूल गया ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए। ये चीज जो आप लोग देख रहे हैं दोस्तों, ये पूरा का पूरा जो अरेंजमेंट लगा होता है, ये आपका लगा होता है हेड स्टॉक में। ये पूरा अरेंजमेंट लगा होता है हेड स्टॉक में। इस साइड में आप लोग देख रहे होंगे ड्राइव सिस्टम होता है। यहाँ पे दोस्तों आपका चक लगा होता है, ये जो होता है ये चक लगा होता है, इस पे वर्क पीस को बांधा जाता है, चक पे वर्क पीस को बांधा जाता है, ठीक है। फिर इधर साइड में आप लोग देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे ये क्या लगा हुआ है, यहाँ पे बेल्ट एंड पुली ड्राइव लगा हुआ है, ये मोटर से ऑपरेटेड होता है। अभी देखिए जब बंद हो जाएगा तो इसको ये हाथ से क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। अभी देखते रहिए यहाँ पे, ये देखिए, ये देखिए फीड दे रहे हैं दोस्तों, इस व्हील से क्या कर रहे हैं, फीड दे रहे हैं कितने एमएम का इनको कट लगाना है। उसके बाद क्या कर रहे हैं यहाँ पे, उसके बाद देखिए इसको मूव करा रहे हैं, इसको कैरियज की हेल्प से क्या कर रहे हैं, मूव करा रहे हैं, ठीक है। और देखिए आगे अभी अच्छी चीजें दिखेगी। अब देखिए ये रुक गया ना, इसको स्टार्ट कर रहे हैं, चल गया, चल गया। फिर से देखिए वर्क पीस क्या कर रहा है, अब अपना काम करना शुरू कर दिया, वर्क पीस पे अपना काम करना शुरू कर दिया, ठीक है। पूरा पहले ध्यान से देख लीजिए। अभी देखिए पूरा यही आपको यूज होगा दोस्तों Lathe machine में जो मैं पढ़ाऊंगा, देखते रहिए पूरा एक बार ध्यान से सब लोग। देखिए देखिए ध्यान से इधर देखिए, क्या इतनी बातें सबको क्लियर है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब देखिए फिर से इन्होंने क्या किया दोस्तों, इन्होंने जब वर्कपीस तैयार हो गया था, वर्कपीस तैयार हुआ, ये हैंडल बना रहे थे। अब उस हैंडल की डायमेंशन चेक कर रहे हैं कि क्या ये हैंडल डिजायर्ड डायमेंशन में है कि नहीं है। जब वो डायमेंशन में मिल जाएगा उनको तो उस पर कार्य करना बंद कर देंगे। अब ये जब रेडी हो गया था तो मैंने इसको अपने हाथ में ले लिया, फिर मैं चेक कर रहा था कि हाँ ये रेडी हो गया वर्कपीस, ठीक ठीक है। अच्छा एक और वीडियो आपको दिखाते हैं दोस्तों, यहाँ पे एक और दिखाते हैं आपको, एक और दिखाते हैं, एक और।
इधर देखिए सब लोग, अब अब इधर देखिए, अब आपके गुरुजी की बारी है, ठीक है। अब आपके गुरुजी क्या कर रहे हैं, पार्ट्स को बता रहे हैं सब। Lathe machine के जो पार्ट्स होते हैं सब पार्ट्स के बारे में बता रहे हैं। अब इधर देखिए दोस्तों, ये क्या होता है आपका, इधर देखिए, ये पूरा नीचे जो बेड आप, आपको दिखाई दे रहा है, इस बेड में देख रहे होंगे आप लोग ऐसे ग्रुप्स कटे हुए हैं, ऐसे स्लॉट कटे हुए हैं। और ये स्लॉट क्या होते हैं दोस्तों, बी ग्रुप्स कटे होते हैं और फ्लैट ग्रुप्स कटे होते हैं। बी ग्रुप्स कटे होते हैं और फ्लैट मतलब ये गाइडवेज बना होता है। जो यहाँ पे आपको बी, बी गाइडवेज दिख रहा है, ये जो बी गाइडवेज दिख रहा है दोस्तों, इस पे क्या करता है, ये जो आपका पूरा कैरियज होता है ये स्लाइड करता है। सॉरी सॉरी जो ये बी गाइडवेज होता है, इस पे आपका जो यहाँ पे पीछे क्या होता है, टूल पोस्ट ये होता है, टेल स्टॉक होता है, वो स्लाइड करता है। और जो आगे के साइड में दोस्तों ये आपका कैरियज है, यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे फ्लैट गाइडवेज बनी हुई है, फ्लैट गाइडवेज बनी हुई है। इस पे क्या करता है दोस्तों आपका ये जो, ये जो यहाँ पे कैरियज होता है, कैरियज जिस पे टूल माउंटेड होता है, ये पूरा का पूरा टूल क्या करता है, इस पे माउंट करता है। और जो ये चीज आपको दिख रहा है दोस्तों, ये सेंटरिंग के लिए यूज किया जाता है, ये सेंटरिंग के लिए एक डिवाइस यूज किया जाता है, ठीक है। थ्री जा चक में सेंटरिंग की आवश्यकता नहीं पड़ती है, लेकिन फोर जा चक के केस में इस सेंटरिंग डिवाइस की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। आगे देखिए, थोड़ा सा अभी आगे देखिए, देखते रहिए। ये देखिए मैंने पुली और ड्राइव सिस्टम भी आपको दिखाया, इसको चक बोलते हैं। ये चक की होती है, यहाँ पे जो रखा हुआ है ये, ये चक की होती है। और देखिए, और देखिए, अभी देखिए क्या क्या दिखाते हैं। चक को अपने साथ आप अभी देखिए कैसे अपने हाथ से खोलूंगा। ये जो थ्री जा चक दिखाई दे रहा है आपको, ये क्या होता है, एडजस्ट, मतलब ये सेल्फ सेंटरिंग होता है, इसमें सेंटरिंग की आवश्यकता नहीं पड़ती है। देखिए, देखते रहिए इधर, देखिए वो खुल जा रहा है और क्या हो रहा है, बंद भी हो जा रहा है, खुल भी जा रहा है, बंद भी हो जा रहा है, ठीक है। मतलब कि इसमें सेंटरिंग की आवश्यकता नहीं पड़ती। एक बार आप किसी एक चक, क्या कहिए, चक की, चक में वो जो होता है यहाँ पे स्लॉट कटा होता है, उसमें चक की लगाइए और उसके बाद उसको खोलिए बंद करिए, वो क्या होगा, ऑटोमेटिकली मतलब बंद होता रहेगा। इसीलिए इसमें सेंटरिंग की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जबकि मैं अभी आपको फोर जा चक दिखाऊंगा, यहाँ पे देखते रहिए। अब बारी आती है फोर जा चक की, दिखाता हूँ। बहुत भारी था ये, हाथ मेरा दर्द कर रहा है उस नाते, अभी दिखाता हूँ आपको। ये तो सेंटरिंग डिवाइस है, मैंने जो दिखाया हुआ है यहाँ पे, ये सेंटरिंग के लिए यूज किया जाता है। अभी देखते रहिए, देखते रहिए, देखते रहिए, इधर देखिए, इधर देखिए, ये बात, ये देखिए, अब यहाँ पे पहलवानी शुरू हो गई है हमारी, ठीक है। अब ये जो चक था दोस्तों इतना भारी था, ये लगभग 20 से 25 किलो का था।
अब इसको मैं पकड़ा हुआ था जब मैं वीडियो बना रहा था तो मेरे हाथ कंप रहे थे, ठीक है। ये जो देखिए दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें भी यहाँ पे चक्की, यहाँ पे भी चक लग, चक्की लगता है, यहाँ पे भी चक्की लगता है, यहाँ पे भी, मतलब कि यहाँ पे क्या कर सकते हैं दोस्तों आप लोग, अगर आपकी जो जॉब है वो इरेगुलर शेप की है, मतलब वो सिलेंड्रिकल नहीं है, तो उस कंडीशन में आप लोग इस फोर जा चक का यूज कर सकते हैं। ये जो देख रहे हैं आप लोग, जा ये जबड़े हैं सारे, एक जबड़ा, दो जबड़ा, तीन जबड़ा, चार जबड़ा, इसमें बारी बारी से आप एक एक जबड़े को मूव करा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अपने नोट्स पे आते हैं। तो क्या होती है लेथ, एक ओवरव्यू आपको पता चल गया कि लेथ जो होती है बहुत से प्रकार के टर्निंग ऑपरेशन को परफॉर्म करवाने के लिए यूज की जाती है। टर्निंग हो गया, ड्रिलिंग हो गया, बोरिंग हो गया, जिसमें वर्क पीस हमारा क्या होता है, स्पिंडल पे क्या करता है दोस्तों, स्पिंडल पे जो चक लगा होता है उस पे क्या करता है, घूमता है। जो वर्क पीस होता है, ये जो स्पिंडल यहाँ पे लगा हुआ है, इस स्पिंडल पे एक चक लगा हुआ है, और जब स्पिंडल हमारा मोटर की सहायता से घूमता है तो उस पे लगा हुआ चक भी घूमता है, जिससे ये वर्क पीस क्या करता है, रोटेशन मोशन करता है, ठीक। ये होता है दोस्तों। इसमें देखिए क्या होता है, ये आपका डेफिनेशन देख लीजिए अब। तो यह एक ऐसा मशीन टूल है जिसकी सहायता से कार्यखंड पर खरादन या टर्निंग संक्रियाएं परफॉर्म की जाती हैं। इसे हम लोग टर्निंग मशीन भी कहते हैं, ठीक। इस प्रकार खराद मशीन पर गोलाकार, कोनिकल, सपाट, ये सारी सतहें क्या की जा सकती हैं, आसानी से खरादी जा सकती हैं। इसका और यूज कहाँ पे होता है, ड्रिलिंग हो गया, बोरिंग हो गया, रीमिंग हो गया, इन सब में भी यूज किया जाता है, ठीक है। इसमें होता क्या है, वर्कपीस हमारा क्या करता है, जो स्पिंडल होता है उसके एक्सिस के अलोंग क्या करता है, रोटेट करता है। ये जो वर्कपीस है दोस्तों, ये क्या करता है, यहाँ पे जो चक लगा होता है ऐसे, ये जो चक लगा होता है यहाँ पे, यहाँ पे जो चक ऐसे लगा होता है, ठीक है, ये चक लगा होता है दोस्तों आपका स्पिंडल से। स्पिंडल क्या करता है, घूमता है, तो ये चक भी घूमता है, जिससे ये वर्कपीस भी क्या करती है, घूमती है। अब अगर हम क्या कर रहे हैं, टूल को इस डायरेक्शन में फीडिंग कर रहे हैं, मतलब इस डायरेक्शन में मोशन करा रहे हैं, तो हमको कहते हैं उसको प्लेन टर्निंग करवा रहे हैं। अगर टूल को हम क्या कर रहे हैं, इधर मोशन करवा रहे हैं, टूल इधर मोशन कर रहा है, तो इस ऑपरेशन को हम लोग कहते हैं फेसिंग। मतलब अगर टूल वर्क पीस के घूमने वाली अक्ष के समांतर गति कर रहा है, पैरेलल में मोशन कर रहा है, तो इस ऑपरेशन को हम लोग कहते हैं टर्निंग। और अगर क्या कर रहा है, उसके परपेंडिकुलर यानी लंबवत गति करके हुए क्या कर रहा है, मशीनिंग कर रहा है, तो उसको हम लोग कहते हैं फेसिंग, ठीक है।
आइए दोस्तों बात करते हैं प्रिंसिपल ऑफ lathe machine क्या होता है। ये चीजें मैंने आपको बता दी कि इसमें क्या करते हैं, स्पिंडल पे वर्कपीस को पकड़ करके उसकी ही अक्ष पे घुमाते हैं, घुमाते हैं, घुमाते हैं, जिससे कि जब हमारा टूल क्या करता है उसके एक्सिस के पैरेलल में मोशन करता है या तो परपेंडिकुलर में मोशन करता है, जैसा भी हमको वर्कपीस कट करना होता है। तो ये इसका प्रिंसिपल होता है दोस्तों, बेसिक प्रिंसिपल। अब हम लोग बात करते हैं आगे, जो आगे बात आती है कि लेथ कितने प्रकार के होते हैं, लेथ हमारे कितने प्रकार के होते हैं। तो बेसिकली जो दोस्तों आपके लेथ ये होते हैं कितने तरह के होते हैं, ये होते हैं आपके चार प्रकार के। एक होता है इंजन या सेंटर लेथ, दूसरा होता है capston एंड turret लेथ, तीसरा होता है ऑटोमेटिक लेथ, चौथा होता है कि कैसा पर्पज है उस हिसाब से हम जहां पे यूज कर रहे हैं, जैसा हमारा पर्पज है उस हिसाब से अगर हम यूज कर रहे हैं तो उसको हम लोग कहते हैं स्पेशल पर्पज लेथ। ठीक है, अब बात करते हैं जो सबसे महत्वपूर्ण और सबसे पहली बात आती है, किसकी बात आती है, सेंटर लेथ की, इंजन लेथ की या टूल रूम लेथ की। ठीक है, दिखता कैसा है आइए दिखाते हैं आपको। देखिए सेंटर लेथ दोस्तों आपको कुछ ऐसा दिखता है, जो मैंने अभी आपको दिखाया वो दिखता कुछ ऐसा है सेंटर लेथ, जिसमें दोस्तों आपका जो ये आगे वाला पार्ट होता है, इस पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं, इस वाले हिस्से को हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, इस वाले पार्ट को हम लोग दोस्तों क्या कहते हैं, ये जो हिस्सा होता है इस वाले पार्ट को हम लोग कहते हैं हेड स्टॉक, हेड स्टॉक बोलते हैं। ठीक, ये जो पीछे आपको दिख रहा है इसको हम लोग कहते हैं टेल स्टॉक। ये जो नीचे आपको दिख रहा है, ये जो नीचे वाला पोर्शन दिख रहा है इसको हम लोग कहते हैं बेड। और ये जो अरेंजमेंट आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये अरेंजमेंट, इसको हम लोग क्या कहते हैं, कैरियर्स। तो जो मेन इसमें पार्ट्स होते हैं दोस्तों वो चार ही होते हैं, पहला हेड स्टॉक, दूसरा टेल स्टॉक, तीसरा कैरियर, चौथा बेड। और इसी बेड पे पूरा का पूरा जो असेंबली होता है दोस्तों वो माउंटेड होता है। जो ये बेड होता है इसी बेड पे पूरी की पूरी असेंबली क्या होती है, इसकी माउंटेड होती है। अब एक बार सभी लोग आगे अपना ध्यान लगा करके देखेंगे, मैं कुछ चीजें आपको बताने जा रहा हूं। सबसे पहले अगर हम बात करें बेड की, जो आपका बेड होता है दोस्तों, ये बेड जो होता है ये कास्ट आयरन का बना होता है। किसका? कास्ट आयरन की कास्टिंग करके बनाई जाती है। क्यों? क्योंकि जब इस पे मशीनिंग ऑपरेशन परफॉर्म हो रही होती है तो उस टाइम पे इतने वाइब्रेशन पैदा होते हैं कि उस वाइब्रेशन को एब्जॉर्ब करवाने के लिए ये जो बेड होता है वो कास्ट आयरन का बनाया जाता है। ठीक है, ठीक है दोस्तों, अरे ऐसा नहीं है, ठीक है। इधर देखिए ये कास्ट आयरन का बनाया जाता है। इस बेड में क्या होते हैं दोस्तों, ये जो बेड आपका दिखता है ऐसे, इसमें क्या होते हैं, गाइडवेज बने होते हैं। कैसे गाइडवेज होते हैं एक बार इधर देखिए सब लोग, ये गाइडवेज कैसे दिखते हैं आपको। ये गाइडवेज कुछ ऐसे होते हैं दोस्तों, ये देखिए बी शेप का आपको एक गाइडवेज दिख रहा है, एक ये जो गाइडवेज आपको दिख रहा है कैसा दिख रहा है, बी शेप का दिख रहा है। और एक गाइडवेज कैसा दिख रहा है, एक फ्लैट शेप का दिख रहा है ऐसे, ये फ्लैट गाइडवेज दिख रहा है, इसको हम लोग कहते हैं फ्लैट गाइडवे। गाइड मतलब क्या करने के लिए, उसको मार्ग प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है, एक सहारा देने के लिए। और ये क्या होता है आपका बी गाइडवेज, बी गाइडवेज। इस बी गाइडवेज में दोस्तों क्या होता है, आपका जो टेल स्टॉक होता है, tail stock, tail stock motion करता है, टेल स्टॉक मोशन करता है, ठीक है। और इस फ्लैट गाइडवेज पे क्या होता है दोस्तों, आपका जो कैरियज लगा होता है, कैरियज, कैरियज जो होता है ये कैरियज मोशन करता है, कैरियज जो लगा होता है ये कैरियज मोशन करता है। अभी आपने वीडियो में भी देखा है ये चीज, ठीक है। अरे ऐसा नहीं है वसु, अब क्लास ले तो या, या नाम लेते चले आप लोग खुद बताइए, अगर नाम ले ले आपको अच्छा लग रहा है तो नाम ही लेते चलते हैं सबका। अब क्लास ले रहे हैं तो क्लास ले लेने दीजिए ना, ठीक है। ये होती क्या, इसका डेफिनेशन देखिए, इसको इंजन लेथ या फिर सिलेंड्रिकल लेथ भी कहा जाता है। किसको, इस वाले लेथ को, कौन सा सेंटर लेथ को इस नाम से भी जाना जाता है, ठीक। इस खराद में जॉब को दो केंद्रकों के बीच में सहारा जाता है, इसलिए इसको केंद्रक खराद भी कहते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे जो वर्कपीस बांधा जाता है, ये जो वर्कपीस यहाँ पे बांधा जाता है, इसको एक सेंटर यहाँ पे होता है, दूसरा सेंटर ये जो पीछे वाला दिखाई दे रहा है, इसके बीच में सपोर्ट दिया जाता है, इस नाते इसको हम लोग सेंटर लेथ भी बोलते हैं, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद से इसके सभी मुख्य भाग क्या होते हैं, इसमें बेड होते हैं, बेड लगे होते हैं। जब जॉब कार्यखंड को हेड स्टॉक पे, पहला पार्ट क्या हो गया, बेड होता है, दूसरा जो होता है आपका हेड स्टॉक जिसपे वर्कपीस को बांधा जाता है, जिसमें चक लगा होता है, ठीक। उसके बाद अगला जो पार्ट आपका होता है दोस्तों, इसमें चक, चक के बाद हो गया दोस्तों आपका ये क्या होता है, ये आपका टेल स्टॉक हो गया, ये पूरा का पूरा बेड होता है, ठीक है। ये इसमें मेन चार पार्ट होते हैं, टोटल इसमें चार पार्ट होते हैं। अब इन चारों पार्ट के बारे में बारी बारी से सुनते रहिए, मैं बता रहा हूं। जो सबसे पहला पार्ट होता है बेड। बेड का क्या क्या काम होता है, जब ये मशीन, पहला तो मशीन को सपोर्ट प्रोवाइड करना, मशीन को क्या कर प्रोवाइड करना, सपोर्ट प्रोवाइड करना, एक काम हो गया। दूसरा काम क्या होता है, जो इसमें गाइडवेज बने होते हैं दोस्तों, क्या क्या बने होते हैं, ये जो गाइडवेज बने होते हैं, ये जो पहला आपको बी गाइडवेज दिख रहा है, इस बी गाइडवेज में ये जो हमारा टेल स्टॉक होता है वो क्या करता है, स्लाइडिंग मोशन करता है। और दूसरा ये जो आपको फ्लैट गाइडवेज दिख रहा है, इस फ्लैट गाइडवेज में ये जो कैरियज होता है दोस्तों, ये कैरियज, ये कैरियज क्या करता है, स्लाइडिंग मोशन करता है।
ठीक, ये होता है दोस्तों आपका। तो अब बात करते हैं बेड के बारे में सबसे पहले। तो बेड क्या होता है? सेंटर लेथ का मुख्य पार्ट होता है। यह किसका बना होता है? यह ढलवा लोहे का बना होता है, यह ढलवा लोहे का बना होता है। इस बेड पर उल्टी बी आकार की दो गाइडवेज बनी होती है। इसमें से बाहरी गाइडवेज पर सैडल को चलाया जाता, सरकाया जाता है, तो जबकि आंतरिक गाइडवेज पर टेलस्टॉक को सरकाया जाता है। दो गाइडवेज ऊपर वाली हो गई। उसके बाद आंतरिक गाइडवेज मार्गों में से एक फ्लैट गाइडवेज तथा दूसरा उल्टी बी आकार का गाइडवेज होता है। फ्लैट गाइडवेज के घिसाई के कारण कम होती है दोस्तों, फ्लैट शेप के कारण से, ठीक है। और इस फ्लैट गाइडवेज पे क्या करता है हमारा, ये गाइड बहुत ही उच्च कोटि की यथार्थता वाली बनाई जाती है ताकि शुद्ध मशीनन प्राप्त हो सके, ठीक है। बेड पर ही खराद के मुख्य अंगों को सहारा जाता है, एक कार्य ये हो गया, ठीक है। बाकी सारी चीजें जो मैंने आपको बता दी वो सारी चीजें आप लोग लिख सकते हैं कि वाइब्रेशन को क्या करने के लिए, कंपनों एवं झटकों को आसानी से एब्जॉर्ब करने के लिए इसका यूज किया जाता है। अरे इतनी बातें सबको क्लियर है क्या? एक बार बताइए सब लोग, एक बार सब लोग बताइए। एक बार इस वीडियो को फिर से ध्यान से देखिए, इसमें बहुत सारी चीजें हैं दोस्तों, ठीक है। इस वीडियो को ध्यान से देखिए, ये तो इतना क्लियर नहीं था, लेकिन ये वाला वीडियो आप लोग ध्यान से देखिए, इसमें बहुत सी ऐसी चीजें जो आपको जानने योग्य हैं। इधर देखिए, आपको इसमें क्या क्या पार्ट्स दिख रहे हैं। पहला हेड स्टॉक दिख रहा है, ध्यान से देखिए हेड स्टॉक में क्या क्या मैकेनिज्म लगा हुआ है। ये चक लगा हुआ है, ये चक लगा हुआ है, ये जो स्पिंडल यहाँ से पीछे से आई है इस पे चक लगा हुआ है। इस चक पे क्या किया जाता है, वर्क पीस को बांधा जाता है। यहाँ पे देख रहे होंगे दोस्तों एक स्लॉट कटा हुआ है, जिसे हम लोग कहते हैं, ये जो स्लॉट स्लॉट कटा होता है किसके लिए कटा होता है, यहाँ पे हम लोग की लगाते हैं। कौन सी की लगाते हैं, इसमें हम लोग की लगाते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं बताइए आप लोग, चक की। चक को चक को खोलने के लिए चक की लगाया जाता है। ये देखिए बेड आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, इस बेड में क्या है, एक बी गाइडवेज बना हुआ है, एक फ्लैट गाइडवेज है। इस फ्लैट गाइडवेज पे क्या करता है, ये हमारा चक मूव करता है, सॉरी सॉरी ये कैरियज मूव करता है। और ये जो बेड आपको दिख रहा है, ये जो बेड दिख रहा है, इस बेड पे क्या होता है, ये हमारा जो पीछे टेल स्टॉक होता है वो मोशन करता है, जो टेल स्टॉक है पीछे वो मोशन करता है। बाकी अब बारी बारी से अगर आप पार्ट्स को देखें दोस्तों, तो ये जो पूरा कैरियज आपका है, इस कैरियज में सबसे नीचे होता है आपका दोस्तों सैडल। सबसे नीचे क्या होता है, सैडल होता है। उसके ऊपर क्या लगा होता है दोस्तों आपका, एक क्रॉस स्लाइड लगा होता है। उस क्रॉस स्लाइड का काम क्या होता है, क्रॉस स्लाइड का काम होता है दोस्तों इस डायरेक्शन में मोशन करना, मतलब ऐसे ऐसे मोशन करना। इस बेड के अगर बात करें इस एक्सिस है तो इसके परपेंडिकुलर मोशन करना, ठीक। एक होती है कंपाउंड स्लाइड दोस्तों, जिसके ऊपर आपका लगा होता है यहाँ पे टूल पोस्ट, जिसपे क्या लगा होता है, टूल पोस्ट। इस टूल पोस्ट के ऊपर लगा होता है आपका टूल होल्डर। इस टूल होल्डर में क्या माउंट किया जाता है, ये टूल जो आपको दिखाई दे रहा है ये माउंट किया जाता है, ठीक है।
उसके बाद देखिए ध्यान से, अभी कुछ पार्ट्स आपको और दिखेंगे यहाँ पे, देखते रहिए पीछे। यह बात, ये जो पीछे आप देख रहे हैं दोस्तों टेल स्टॉक है, इस टेल स्टॉक में हम लोग एक सेंटर भी लगाते हैं। मतलब यहाँ पे अगर कभी-कभी बहुत बड़ा वर्क पीस है तो सेंटरिंग के लिए क्या किया जाता है, जैसे केंद्रक लगाया जाता है, ठीक है, ऐसे करने के लिए, जिससे इस पे हम आसानी से कार्य कर सकें। तो उस कंडीशन में यहाँ पे सेंटर भी लगाया जाता है। और इसके अलावा यहाँ पे जो ये चीज आपको दिख रहा है, यहाँ पे क्या लगाते हैं दोस्तों हम लोग, इसमें ड्रिल टूल का भी यूज करते हैं। किस लिए, वर्क पीस में ड्रिलिंग ऑपरेशन को परफॉर्म करवाने के लिए। एक आपको यहाँ पे लीवर दिख रहा होगा दोस्तों, ये जो लीवर है ये लीवर किस लिए होता है, इस टेल स्टॉक को क्या करने के लिए, फिक्स कराने के लिए। जैसे मान लीजिए आपका क्या हुआ, यहाँ पे मोशन करके यहाँ पे ये आ गया, ये सामने इसका वर्क पीस है, जैसे ही वर्क पीस के कांटेक्ट में आया हम लीवर को घुमा के क्या करते हैं, फिक्स कर देते हैं। क्यों, जिससे कि वो अपना काम आसानी से कर सके। अब लीवर को घुमा के इसको फिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, बारी बारी से इसको पीछे से स्लाइड कर करके कर करके जो भी हमको ऑपरेशन परफॉर्म करना होता है उसको परफॉर्म करवाते हैं, ठीक है। अब आगे देखिए थोड़ा सा, उसके बाद देखिए यहाँ पे ये तो पूरा देखिए मैकेनिज्म कैसे टूल यहाँ पे लगा होता है। ये देखिए ध्यान से, ये टूल कैसे कैसे माउंटेड है यहाँ पे। पीछे आप लोग ध्यान से देख लीजिए एक बार बेड को फिर से, ये देख लीजिए बेड में कैसे गाइडवेज बने हुई हैं। इस इस बी की तरह का गाइडवेज बना हुआ है ना, ऐसे एक फ्लैट गाइडवेज बना हुआ है, एक बी गाइडवेज बना हुआ है, एक फ्लैट गाइडवेज बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद आगे देखिए, देखते रहिए, एक आपको यहाँ पे फीड रॉड दिख रही है, फीड रॉड। इस फीड रॉड पे क्या होता है, थ्रेड कटा होता है। इस फीड रॉड पे थ्रेड कटा होता है, किस लिए कटा होता है दोस्तों, हम कभी-कभी क्या करते हैं, मशीन को ऑटोमेटिक करना चाहते हैं आसानी से, क्या करने के लिए, जैसे हमने फीड दे दिया, कितना हमको फीड देना है, फीड देने के बाद अब हम अपना कुछ और काम करना चाह रहे हैं, तो क्या करते हैं, फीड देने के बाद उसको हम इस पे फीड रॉड से चला देते हैं, जिससे ये फीड रॉड भी जब घूमती है तो ऑटोमेटिकली हमारा क्या करता है, जो कैरियज होता है वो आगे की तरफ मूव करता है, अपने ऑपरेशन को परफॉर्म करता है इस फीड रॉड की हेल्प से। उसके बाद देखिए आगे, यहाँ पे देखिए बहुत सारे हैंडल्स लगे हुए हैं, इसमें देखिए बहुत सारे हैंडल लगे हुए हैं, किसमें, इस कैरियज में। तो ये वाला जो होता है दोस्तों, इसमें से एक हैंडल आपका क्या होता है, फीड देने के लिए, दूसरा हैंडल जो आपका होता है दोस्तों क्या करवाने के लिए, इस कैरियज को रेसिप्रोकेटिंग मोशन करवाने के लिए, किसके अलोंग, वर्क पीस के अलोंग, वर्क पीस के अलोंग रेसिप्रोकेटिंग मोशन करवाने के लिए, जिससे कि हमारा टर्निंग ऑपरेशन परफॉर्म किया जा सके। और साथ ही साथ में दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि हमको फेसिंग ऑपरेशन अगर परफॉर्म करवाना है तो इस वाले व्हील का हम लोग यूज करते हैं यहाँ पे। फिर आगे देखिए, अब आगे इधर देखिए, यहाँ पे आपको कुछ लीवर दिख रहे होंगे, यहाँ पे भी कुछ लीवर दिख रहे होंगे। ये जो लीवर्स होते हैं दोस्तों, यहाँ पे ऐसे लिखा होता है स्पीड, कुछ आरपीएम लिखा होता है। ये क्या करने के लिए होता है, आरपीएम को कंट्रोल करने के लिए लीवर लगाया जाता है, स्पीड कंट्रोल करने के लिए। उसके बाद देखिए ध्यान से आगे, अब पूरा देखते रहिए, देखते रहिए, अभी कुछ और दिखेगा आपको।
ये देखिए, ये बहुत पुराना Lathe machine है दोस्तों, यहाँ पे आपको गियर भी दिख रहा होगा, ये अब मशीन में आपको नहीं दिखता होगा, ये गियर मैकेनिज्म यहाँ पे लगा हुआ है, ये अब नहीं दिखता होगा इतना वाला, ठीक है। और देखिए, और देखिए, देखते रहिए, देखते रहिए, देखते रहिए। उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, हाँ, अब बात आती है ऑपरेशन की, जिस पे ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है। इधर देखिए, इधर देखिए, कहाँ गया, कहाँ गया, हाँ ये रहा, देख रहे हैं। मैकेनिकल आप लोग पढ़ते हैं, सारा काम ये लोग करते हैं। ये सारा चीज आप लोग खरीदे होंगे लेकिन कभी यूज नहीं किए होंगे, यहाँ पे ये सारी चीजें यूज हो रही हैं। उसके बाद देखिए, ये वर्क पीस को मेजर करके काट रहे हैं अभी। अब देखिए यहाँ पे, अच्छा ये जिससे ये मेजर कर रहे हैं इसको क्या बोलते हैं बच्चे, बताइए सब लोग फटाफट से। अभी देखिएगा, ये जिससे ये मेजर कर रहे हैं वर्क पीस को, इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इससे इन्होंने मेजर किया डायमेंशन। उसके बाद देखिए अब, अब ये लेके गए किस पे बांधने के लिए, देखिए चक की, चक पे बांधने के लिए ले गए, ले गए, ले गए, ले गए, ले गए, हाँ ये रहा। अब ले जा रहे हैं चक पे बांधने के लिए। ये पूरा मशीन आपको दिख रहा है ना, बहुत सारी मशीनें हैं यहाँ पे, Lathe machine, ठीक है। अब देखिए, ये देखिए इन्होंने क्या किया, इस चक पे बांधा इसको। उसके बाद इन्होंने चेक किया कि इसमें क्या हो रही थी, थोड़ी बहुत वाइब्रेशन हो रही थी, मतलब ये इधर उधर क्या कर रहा था, ऐसे ऐसे कर रहा था। फिर दोबारा से इन्होंने क्या किया, चक की लगा के फिर से कसा। अब फिर इन्होंने मशीन चालू कर दिया। अब इस टूल को देखिए दोस्तों, यहाँ पे पीछे खड़े थे तो हैंडल के थ्रू चला चला के, चला चला के, चला चला के, चला चला के क्या कर रहे हैं, उस पर लेके जा रहे हैं ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए, ठीक है। पीछे दोस्तों जो आपका लगा होता है हेड स्टॉक में, ये पूरी की पूरी क्या होती है, ड्राइव मैकेनिज्म होती है, जिसके थ्रू हमारा क्या होता है, ये जो पूरा का पूरा स्पिंडल वाला मोशन होता है ये कंट्रोल किया जाता है। यहाँ पे अभी जो यूज हो रहा है दोस्तों, ये क्या हो रही है, belt and pulley drive use हो रही है। अब देखिए क्या कर रहे हैं, ये ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं। अच्छा, इनको पता कैसे चलेगा कि हमने कितना ऑपरेशन परफॉर्म किया है? तो दोस्तों यहाँ पे पीछे की साइड में अगर मैं दिखाऊं आपको, एक बार फिर से देखिए इधर, अभी देखिएगा, जैसे आपने कितना एमएम का फीड दिया दोस्तों ना, इस हैंडल पे कुछ चीजें लिखा होता है, ठीक है। जैसे आपने एक एमएम का फीड दिया तो उस हैंडल पे आप लोग देखते होंगे कुछ फीड लिखा रहता होगा, एक एमएम, दो एमएम, वो सारी चीजें लिखी रहती है, ठीक है। आगे देखिए, फिर थोड़ा सा और देखिए इसमें अभी, अब देखिए ऑपरेशन परफॉर्म हो गया, जॉब को इन्होंने उतारा, मशीन को बंद कर दिया, बेल्ट इनका देखिए मिस अलाइन हुआ था, उसके बाद फिर से इन्होंने चालू किया, फिर वर्क पीस पे काम कर रहे हैं, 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 ठीक है।
कार्य हो गया, कार्य संपन्न हो जाएगा। अभी देखते रहिए पूरा। देखिए पढ़ाने वाला इसमें कुछ नहीं है, बस समझने वाला है। और एक चीज याद रखिएगा, Lathe machine को आप लोग रट के मत जाइएगा, बस इसको समझ के जाइए, लिखना आपको अपने भाषा में है। उसके बाद देखते रहिए, देखते रहिए, क्या बात है। अच्छा, कितने लोग इस पे काम किए हैं कमेंट बॉक्स में बताएंगे एक बार से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वर्नियर कैलिपर, ये माइक्रोमीटर कौन लिख रहा है? बसु, ये वर्नियर कैलिपर है, इतना तो पता होना चाहिए। अब देखिए चक की उन्होंने लगाया, चक की उन्होंने लगाया। अब यहाँ पे एक चीज और समझ लीजिए इसी वक्त, जैसे ही उन्होंने चक्की लगाई, देखते रहिए, इधर देखिए, इधर देखिए, इधर देखिए, ये देखिए, अभी देखते रहिए, इधर देखिए, इधर देखिए, खुल गया ना। एक ही जगह पे चक्की लगाने पे क्या हुआ, खुल गया। तो ये कौन सा चक आपने यहाँ पे यूज किया है, थ्री जा चक। इसमें तीन जबड़े हैं। कितने जबड़े हैं? तीन जबड़े हैं। और इसे, इसे हम लोग कहते हैं सेल्फ सेंटरिंग चक। कौन सा चक बोलते हैं? सेल्फ सेंटरिंग चक बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने एक जगह पे लगाया, ये क्या हुआ, उसके बाद देखिए पूरा का पूरा जा क्या हो गए, आपस में फैल गए। तो इससे इन्होंने वर्क पीस को निकाल लिया। अगर यही फोर जा चक होता तो बारी बारी से इनको क्या करना पड़ता, खोलने के लिए तो मान लीजिए एक ही से निकाल लेते, लेकिन इनको जब बंद करना होता इसमें वर्क पीस को तो कई बार बंद करना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद देखिए, देखते रहिए, देखते रहिए, अब काम संपन्न हो गया। अब आगे हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आप लोगों की कंप्लीट डिटेल। बेड का काम समझ में आ गया। अब मैं पूछ रहा हूं, सब लोग बताते चलेंगे। हेड स्टॉक में क्या क्या लगा होता है, सब लोग बताइए कमेंट बॉक्स में फटाफट से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जिसने जिसने किया है बहुत अच्छा। हेड स्टॉक में क्या क्या लगा होता है? हेड स्टॉक में पहला आप लोगों ने देखा, क्या देखा, पावर ट्रांसमिशन डिवाइसेस लगी होती हैं। पूरा का पूरा आपका फीड मैकेनिज्म होता है, बेल्ट एंड पुली ड्राइव जो कि मोटर से कनेक्टेड होती है। उसके बाद आपने क्या देखा, लीवर लगा होता है आगे की साइड में। आगे की साइड में क्या लगा होता है आपका, लीवर लगा होता है। लीवर कुछ ऐसा आपको दिखता है। इधर देखिए पूरा का पूरा। अब यहाँ पे इसमें देखिए डायग्राम आपको ये वाले बनाने हैं दोस्तों जो आपके सामने है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे फीड बॉक्स है, इसमें लीवर लगा हुआ है, कंट्रोल गियर बॉक्स है, हेड स्टॉक पूरा का पूरा ये मैकेनिज्म हो गया। नीचे आपका क्या होता है, बेस होता है, ये चक होता है, देखिए फोर चक यहाँ पे लगा हुआ है, इन्होंने बता दिया, ठीक है। ये क्रॉस स्लाइड होती है आपकी, ये भी आपका एक क्या होता है, स्क्रू कटिंग इंगेजिंग लीवर होता है, बहुत सारे लीवर लगे होते हैं, ठीक है। उसके बाद ये टूल पोस्ट होता है, टूल पोस्ट पे क्या होता है दोस्तों आपका, ये टूल होल्डर लगा होता है, इस टूल होल्डर में आपका वर्क पीस माउंट किया जाता है, ठीक है। एक क्रॉस स्लाइड हो गया आपका, ये नीचे सैडल होता है। ये क्या होता है आपका टेल स्टॉक होता है। ये टेल स्टॉक क्या करता है, ऐसे ऐसे स्लाइड करता है। इसका यूज दोस्तों दो जगह किया जाता है, एक आपका ड्रिलिंग ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए, एक सेंटरिंग देने के लिए। ड्रिलिंग हो गया, बोरिंग हो गया, इन सभी ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए टूल ये टेल स्टॉक का यूज किया जाता है। और साथ ही साथ में दोस्तों जो इसका यूज होता है कहाँ पे, सेंटरिंग को देने के लिए, ठीक है, सेंटर प्रोवाइड करने के लिए। इसको जो वर्कपीस यहाँ पे लगाते हैं उसको सेंटर देने के लिए। मान लीजिए कभी आपका वर्कपीस ऐसा लगा, ऐसे वर्क पीस आपका लगा हुआ है, इसमें बहुत बड़ा वर्क पीस है। इस पे आपको क्या करना है, टर्निंग ऑपरेशन परफॉर्म करवानी है। तो एक आपने सेंटर यहाँ पे दे दिया, दूसरा आपको सेंटर यहाँ पे देना पड़ेगा। अब आपका जो टूल चलेगा, अब आपका जो टूल चलेगा जब इस पे काम करेगा तो इसमें बेवलिंग वगैरह नहीं होगी, ठीक है, मतलब ये वाइब्रेट वगैरह नहीं करेगा ज्यादा, ठीक है। Very good, very good Naitik, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो इतनी बातें सबको समझ में आ गई होंगी दोस्तों lathe machine से रिलेटेड, क्या सबको इतनी बातें क्लियर है? अब बताइए यहाँ पे जो अगली बात आती है कि हेड स्टॉक समझ में आ गया क्या क्या लगा होता है, मैं बता दूं पढ़ के एक बार से, देखिए ध्यान से इधर। हेड स्टॉक lathe machine के बेड के बाईं ओर स्थित होता है, ये तो सबने देख लिया। हेड स्टॉक में स्पिंडल को विभिन्न गतियों पर चलाने के लिए आवश्यक मैकेनिज्म यंत्रावली लगी रहती है। इसमें विभिन्न गतियां प्राप्त करने के लिए, बहुत सारी गतियां प्राप्त करने के लिए स्टेप्ड पुली का यूज किया जाता है। जो अभी आपने देखा वो स्टेप्ड पुली है। कैसा दिखता है स्टेप्ड पुली? स्टेप्ड पुली दोस्तों आपका कुछ ऐसा दिखता है। स्टेप्ड पुली जो होता है वो कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है, ऐसे रहता है, उसके बाद ऐसे रहेगा, ऐसे रहेगा, ऐसे रहेगा, ऐसे रहेगा, ठीक। ये तो हो गया आपका, मान लीजिए ड्राइवर है, ये आपका ड्राइवर है, ठीक इसका अपोजिट होगा ड्रीवन, इसका ठीक अपोजिट होता है ड्रीवन में, ठीक अपोजिट इसका ड्रीवन में होता है, ठीक है। अब इसके ऊपर आप लोग बेल्ट लगा दीजिए, इसी को हम लोग कहते हैं स्टेप्ड पुली। ये बेल्ट लगा दीजिए ऐसे, ठीक है, ये बेल्ट आपने लगा दिया, इसी को हम लोग कहते हैं स्टेप्ड पुली, ठीक है। और ये आपका दोस्तों जो होता है आपका ड्रीवन, ये कुछ इस तरह से दिखता है। और बात करते हैं इसमें क्या क्या चीजें आप लोग लिख सकते हैं। लिखने वाली चीजें आप लोग खुद से कर सकते हैं दोस्तों। टूल फ्लूइड किधर, अरे टूल फ्लूइड, अरे कटिंग फ्लूइड वो तो ऊपर से लगा लेना भाई, क्या दिक्कत है। हेड स्टॉक कास्ट आयरन को ढाल कर बनाया जाता है, ठीक है। इसमें स्पिंडल को सहारा प्रदान करने के लिए बियरिंग लगी होती है। ये सारी चीजें आप लोग देख लीजिएगा, थ्योरी है दोस्तों, इसमें कुछ है नहीं, जो मैंने बता दिया बस आपको उतना ही करना है। कैरियज, कैरियज का काम क्या होता है? कैरियज का काम क्या होता है दोस्तों? कैरियज का काम क्या होता है बोलिए एक बार से। कैरियज देखिए दोस्तों क्या होता है, कैरियज lathe machine के बेड पर हेड स्टॉक और टेल स्टॉक के बीच में स्थिर रहता है, पहला पॉइंट हो गया। स्पिंडल की अक्ष के ये क्या करता है, समांतर गति करता है, ठीक है। कैरियज का जो मुख्य कार्य होता है दोस्तों, कटिंग के समय टूल को सपोर्ट प्रोवाइड करना, उसको सही पथ पर यानी सही मार्ग पे निर्देशित करना, जैसे मैं कर रहा हूं, ठीक है। आपके पेपर के और आपके बीच में मैं खड़ा हूं, मैं आपके लिए कैरियज हूं। यहाँ पे आपको क्या कर रहा हूं, सही पाथ प्रोवाइड करा रहा हूं पढ़ाई करने का, ठीक है।
तो ये होता है कैरियज का काम। इस कैरियज के बहुत सारे पार्ट होते हैं दोस्तों, जिसको हम लोग कहते हैं saddle, cross slide, compound slide, tool post, apron. आप बारी बारी से इसमें भी देख सकते हैं। सबसे नीचे जो गाइडवेज पे लगा होता है पहला पार्ट आपका, वो क्या होता है, स्लाइड, स्लाइड होता है, सैडल होता है, सॉरी सैडल होता है। ये सैडल क्या करता है दोस्तों आपका, इधर इधर मोशन करता है, ठीक है। सैडल क्या करता है, इधर इधर मोशन करता है। उसके ऊपर आपका लगा होता है क्रॉस स्लाइड, फिर उसके ऊपर लगा होता है कंपाउंड स्लाइड, उसके ऊपर टूल पोस्ट, टूल पोस्ट में आपका टूल होल्डर, ये सारी चीजें इसमें लगी होती हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब बात करते हैं टेल स्टॉक की। टेल स्टॉक का काम क्या है, टेल स्टॉक का काम क्या है दोस्तों, सभी लोग बताएंगे एक बारी से। टेल स्टॉक पे आपने देख लिया है कि यह Lathe Lathe के बेड पर दाईं ओर लगा होता है। इसको बेड पर बने गाइड मार्गों पर आगे पीछे क्या किया जाता है दोस्तों, सरकाया जाता है, या आवश्यकता अनुसार किसी भी स्थान पे क्लैंप किया जा सकता है, ठीक है। जहां हमको चाहिए वहां पे हम इसको आसानी से क्लैंप कर सकते हैं। इतनी बातें सबको क्लियर है दोस्तों। इसका प्रयोग कहाँ पे, लंबे कार्यखंडों को सहारा प्रदान करने के लिए, सपोर्ट प्रोवाइड कराने के लिए, मैंने आपको बताया कैसे, ड्रिल, ड्रिलिंग ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए, रीमर, कटिंग टूल को पकड़ने आदि के लिए क्या किया जाता है, इसका यूज किया जाता है। ये क्या होता है, कास्ट आयरन का बना होता है। सेंटरिंग, सेंटरिंग, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सतीश, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। It is mounted on the right side, right side में होता है किसके, Lathe बेड के। और ये क्या करता है, स्लाइड कर सकता है आगे पीछे, टू एंड फ्रो मोशन कर सकता है, ठीक है। और क्या करता है, पहला अगर यहाँ पे एक जनरल काम लिखें दोस्तों, हम लोग यहाँ पे वर्क लिखें इसका, तो क्या क्या लिख सकते हैं। पहला क्या हो गया, सबसे पहला सपोर्ट प्रोवाइड करना, सबसे पहले सपोर्ट प्रोवाइड करना किसको, सपोर्ट प्रोवाइड लंबे कार्यखंड को, लंबे वर्क पीस को, ठीक। अगर दूसरा बात करें, यहाँ पे दूसरा पॉइंट लिखना है तो ड्रिल, रीमिंग, ये सब ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए। अगर एक और यहाँ पे इसका हम लोग काम लिखें, क्या काम लिख सकते हैं दोस्तों, एक और काम लिख सकते हैं यहाँ पे सेंटरिंग के लिए, सेंटर, सेंटर जो होता है सेंटर देने के लिए, ठीक है, सेंटर देने के लिए। बना किसका होता है, कास्ट आयरन का।
बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। तो ये कुछ इस तरह से दिखता है, इसके ऊपर में ये लीवर होता है, ये लीवर हो गया आपका, ये लीवर होता है। लीवर क्या करने के लिए, फिक्स कराने के लिए, फिक्स्ड कराने के लिए। ये हैंड व्हील होता है, हाथ से चलाने वाला व्हील होता है, ठीक है। ड्रिलिंग के दौरान ये यूज किया जाता है। ये आपका टेल स्टॉक का एंड होता है। इस पे क्या करते हैं हम लोग, आवश्यकता अनुसार या तो टूल या तो हम लोग क्या लगाते हैं, सेंटर लगाते हैं, ठीक है। ये कुछ बोल्ट्स लगे होते हैं दोस्तों, ये बोल्ट होता है, ठीक। ये कुछ इस तरह से दिखता है आपका। अब बात आती है दोस्तों इसके साइज एंड स्पेसिफिकेशन की। साइज एंड स्पेसिफिकेशन की बात करें दोस्तों, साइज एंड स्पेसिफिकेशन मतलब जैसे मैं आपके सामने खड़ा हूं, कितना बड़ा हूं, कितना छोटा हूं, कितना लंबा हूं, कितना चौड़ा हूं, ये मेरा क्या है, साइज है। और मेरा स्पेसिफिकेशन क्या है, मैं कितना खाना खा सकता हूं, मैं कितना खाना पचा सकता हूं, ये मेरा स्पेसिफिकेशन है। मैं कितनी पढ़ाई कर सकता हूं, ठीक है। ये सारी चीजें मेरी स्पेसिफिकेशन में आती है। तो लेथ की भी कुछ स्पेसिफिकेशन होती है, क्या क्या है वो इधर देखिए। सबसे पहली जो बात आती है कि बेड की लंबाई कितनी है, बेड कितना लंबा है, केंद्रकों के बीच की दूरी क्या है, कौन से केंद्रकों के बीच की दूरी, एक जो आपका हेड स्टॉक पे ऐसे केंद्रक लगा हुआ है और दूसरा जो आपका टेल स्टॉक पे केंद्रक लगा हुआ है, इन दोनों के केंद्रकों के बीच की दूरी क्या है, डिस्टेंस, दूरी क्या है इनके बीच की, ठीक है। उसके बाद एक टर्म होता है दोस्तों sweep and swing, sweep and swing, Ravichandran Ashwin वाला स्विंग है, ठीक है। मतलब कि इसमें हम कितना बड़ा वर्क पीस मैक्सिमम यूज कर सकते हैं, ये इसका स्वीप एंड स्विंग कहलाता है। कितना मैक्सिमम डायामीटर वाला वर्क पीस यूज कर सकते हैं, ये स्वीप एंड स्विंग कहलाता है इसका। नहीं नहीं वो वाला प्रेम नहीं है, अभी बता रहे हैं उसको। छड़ का मैक्सिमम डाया कितना है, खराद के बेड से सेंटर के बीच की दूरी, यहां इसको भी लिख लीजिए दोस्तों, इसको आप लोग बना सकते हैं ऐसे। देखिए ये बेड हो गया, ये बेड आपका हो गया, ठीक है। ये कहां से, बेड से सेंटर के बीच की दूरी, ये भी एक स्पेसिफिकेशन हो गया। एक बेड की लंबाई आपकी कितनी है, ये भी स्पेसिफिकेशन हो गया। कितना बड़ा वर्क पीस लगा रहे हैं, ये भी आपका एक स्पेसिफिकेशन हो गया। यही सारी चीजें हैं इसकी स्पेसिफिकेशन। स्पिंडल हमारा कितनी गति से घूम रहा है, इसका एक स्पेसिफिकेशन ये हो गया। हमने स्क्रू थ्रेड काटना शुरू किया, मान लीजिए थ्रेड काटना शुरू किया, कितना हम लोग थ्रेड काट सकते हैं, कितने पिच वाला थ्रेड, कितने पिच वाला थ्रेड काट सकते हैं, ये भी इसका स्पेसिफिकेशन हो गया। तो ये सारी चीजें इसके साइज और स्पेसिफिकेशन में आती हैं। खराद स्पिंडल की चाल, मोटर की चाल और हार्स पावर, काटी जा सकने वाली चूड़ी की पिच।
देख रहे हैं नवीन, देख रहे हैं, देख रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं, ठीक है, सबका देख रहे हैं कमेंट, सबका जवाब देंगे। अरे एप्रन बता रहे हैं, क्यों फिक्र कर रहे हैं, सब बताएंगे, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों लेथ के एसेसरीज की। लेथ के एसेसरीज का मतलब क्या हो गया, कौन कौन से डिवाइस हम यूज कर रहे हैं वर्कपीस को पकड़ने के लिए और टूल को पकड़ने के लिए। अगर एक लाइन में यहाँ पे दोस्तों हम लोग बोले, एक लाइन में अगर इस बात, इस बात को समझे यहाँ पे, तो क्या क्या चीजें होती हैं। एक होता है आपका वर्कपीस को होल्ड करना, वर्कपीस को किससे होल्ड कर रहे हैं हम लोग। दूसरा आपका होता है टूल को किससे होल्ड कर रहे हैं। ये सारी चीजें जो आपकी आती हैं दोस्तों टूल होल्डिंग डिवाइस, ये सारी चीजें आपकी आ जाती हैं एसेसरीज में। इसके अलावा भी कुछ और चीजें यूज होती हैं, ठीक। अब आगे ध्यान से समझिए दोस्तों, यहाँ पे अगर हम बात करें, यहाँ पे खराद उपसाधन उन युक्तियों को कहा जाता है जो क्रिया के समय कार्यखंडों यानी एक्शन के टाइम पे वर्कपीस व टूल को पकड़ने के काम में आती हैं। जैसे कि आपका चक हो गया, कॉलेट हो गया, केंद्रक हो गया, फेस प्लेट हो गई, फेस प्लेट हो गया, एंगल प्लेट हो गया, कैरियस एंड ड्राइविंग प्लेट हो गई आपकी, ठीक, मेंड्रल हो गया, रेस्ट हो गया, फिक्सचर हो गया। ये सारी चीजें जो आपकी आती हैं किसमें, लेथ के एसेसरीज में आती है, ठीक है। अब बात करें दोस्तों, ये सारी चीजें यहाँ पे वही लिखी हुई है इंग्लिश में भी। बात करें चक की, चक का यूज कहाँ पे होता है, एक बार सभी लोग बताएंगे चक का यूज कहाँ पे होता है, चक का यूज कहाँ पे होता है, सब लोग बताइए एक बार इसे। तो सुनिए ध्यान से दोस्तों, चक का यूज होता है सबसे, अगर एक लाइन में आप लोग यहाँ पे लिखना चाहें जनरल इंट्रोडक्शन केवल, तो चक का यूज होता है किसके लिए, चक का प्रयोग अभी तुरंत बताएं हैं। देखिए वर्कपीस को, वर्कपीस को पकड़ने के लिए, पकड़ने के लिए, होल्ड करने के लिए, ठीक। अब देखते हैं दोस्तों यहाँ पे चक का प्रयोग खराद मशीन पर सिलिंड्रिकल यानी कौन सा बेलनाकार एवं इर्रेगुलर, या तो वो सिलिंड्रिकल होगा या सिलिंड्रिकल नहीं है, तो उन सभी ऑब्जेक्ट को पकड़ने के लिए किसका यूज होता है, चक का यूज किया जाता है, ठीक है। ये चक में क्या होता है दोस्तों, इसके पिछले पार्ट में थ्रेड कटी होती है। अगर उस थ्रेड को आपको देखना है तो मैं कुछ आपको दिखा सकता हूँ थोड़ा सा, केवल केवल कैसे दिखाऊं, ये रहा, इधर देखिए, आप लोग ध्यान से देखिएगा, ये देखिए कुछ थ्रेड आपको दिख रहा होगा ऐसे, ये जो थ्रेड्स कटी होती हैं दोस्तों इसके पिछले पार्ट्स में ये आपको दिख रहा है ना थ्रेड, ये चक के पिछले पार्ट्स में थ्रेड कटी होती हैं। क्या कटी होती हैं? ऐसे थ्रेड कटी होती हैं। बहुत बढ़िया विष्णु, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये चक में कैसे थ्रेड कटा होता है ये चीज आप लोग ध्यान से देख लीजिए यहाँ पे। अब ये कितने प्रकार की होती हैं ध्यान से देखिए चक, एक होता है आपका फोर जा चक, एक होता है आपका थ्री जा चक, एक होता है आपका कॉम्बिनेशन चक, एक होता है कॉलेट चक, एक होता है ड्रिल चक, एक होता है हाइड्रोलिक चक। ठीक ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं बारी बारी से एक एक चक के बारे में। सबसे पहला जो चक आपका होता है फोर जा चक। क्या होता है आपका? फोर जा चक। अब वो फोर जा चक दिखता कैसा दोस्तों आपका? फोर जा चक कुछ ऐसा दिखता है। ये हो गया आपका पहला जा, पहला वाला जबड़ा, ये हो गया दूसरा जबड़ा, ये हो गया आपका तीसरा जबड़ा, ये हो गया दोस्तों आपका चौथा जबड़ा। ठीक है, इसकी खासियत क्या है दोस्तों? इसकी खासियत ये है कि ये सिलेंड्रिकल, यहां पे लिख लीजिए, लिखिए यहां पे ऐसे सिलेंड्रिकल व इर्रेगुलर, इर्रेगुलर शेप की, शेप की वर्कपीस को पकड़ने के लिए किसका यूज करते हैं हम लोग? फोर जा चक का। इसे हम लोग दोस्तों इंडिपेंडेंट जा चक भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंडिपेंडेंट जा चक। क्यों बोलते हैं? क्योंकि दोस्तों इसमें होता क्या है, जब हम यहाँ पे चक्की लगाते हैं, मान लीजिए चक्की हमने लगाया, चक्की लगाया हमने, ठीक है, तो इसमें जो ये जा होते हैं, जबड़े होते हैं, जबड़े, इसमें हर एक जबड़ा क्या होता है, प्रत्येक जबड़ा वो क्या कर सकता है, इंडिपेंडेंट होके मोशन कर सकता है। प्रत्येक जबड़ा इंडिपेंडेंट मोशन कर सकता है, मतलब कि ये अलग अलग मोशन कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि एक जबड़ा क्या हम चाह रहे हैं, अगर एक थ्रेड यहाँ पे आगे बढ़ाना चाह रहे हैं तो एक बढ़ा सकते हैं। इसको हम क्या करना चाह रहे हैं, दो थ्रेड आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, दो बढ़ा सकते हैं। इसको अगर हम तीन थ्रेड बढ़ाना चाह रहे हैं, तीन बढ़ा सकते हैं। इसको हम अगर चार थ्रेड बढ़ाना चाह रहे हैं तो चार थ्रेड बढ़ा सकते हैं, ठीक है। ये इसकी खासियत होती है, इसे हम लोग इंडिपेंडेंट जाचक कहते हैं, ठीक है। बात करें इसकी थ्योरी की दोस्तों, इसमें तो थ्योरी की अगर हम बात करें तो ये इसको चार जा यानी फोर जा इंडिपेंडेंट चक भी बोलते हैं, ठीक। इसके प्रत्येक जबड़े, प्रत्येक जा को स्वतंत्र रूप से आगे पीछे चलाया जा सकता है। दूसरा पॉइंट, जबड़े को चलाने के लिए उसके पीछे की ओर निश्चित माप की थ्रेड कटी होती हैं, चूड़ियां कटी होती हैं, ठीक, जिसकी सहायता से जिनको, जिनको एक स्क्रू की सहायता से घुमाया जाता है, जिसके कारण जा यानी जबड़े को आगे पीछे चलाया जाता है, ठीक है। स्क्रू के ऊपरी भाग में एक स्लॉट कटा होता है जिसमें हम लोग चक्की को लगाते हैं। ऊपरी भाग में जो ये स्लॉट कटा हुआ है इसमें हम लोग क्या लगाते हैं, चक्की को लगाते हैं, ठीक है। इस चक का प्रयोग स्क्वायर, अष्टभुजाकार, इर्रेगुलर आदि धातु खंडों को क्या करने के लिए यूज किया जाता है, टर्निंग ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए, ठीक है। ये आपका हो गया दोस्तों फोर जाचक। क्या हो गया, सो गए क्या सब लोग ऐसे ही, ठीक है। तो एक पॉइंट में अगर यहाँ पे हम लोग लिख लें दोस्तों तो इसका सबसे बड़ा बढ़िया वो क्या है, इसमें एडवांटेज क्या है कि इसमें हम लोग अगर इसका एडवांटेज लिख लें तो इर्रेगुलर, अगर कोई इर्रेगुलर शेप वाली जॉब क्या है, वर्क पीस है, इर्रेगुलर शेप वाली वर्क पीस, शेप वाली वर्क पीस, ठीक है, तो उस कंडीशन में ये बहुत ही क्या होती है, सुटेबल हमारी चक होती है, ठीक है। अगला बात करें दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग थ्री जा चक की, एक मिनट में पानी पी लेता हूं, आप लोग तब तक देखिए सामने। थ्री जा चक कुछ ऐसा दिखता है दोस्तों, ध्यान दीजिए यहाँ पे थ्री जा चक क्या होता है, इसे हम लोग दोस्तों क्या बोलते हैं, सेल्फ सेंटरिंग चक बोलते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि आपने देखा कि अगर हम क्या कर रहे हैं, इसमें चक्की लगा रहे हैं, इधर देखिए, इधर देखिए सब लोग, ये देखिए, ये देखिए, जैसे मैंने चक्की लगाया ये इंडिपेंडेंट होके मोशन कर रहा है, मतलब ये डिपेंड होके मोशन कर रहे हैं, मतलब एक जबड़ा अगर नीचे आएगा तो सभी जबड़े को क्या करना पड़ेगा, अंदर की तरफ आना पड़ेगा। फिर से देखिए एक बार से, देखिए इधर, अगर एक को मैं खोल रहा हूं तो पूरा क्या होता है, सभी सभी खुल जाते हैं यहाँ पे, ठीक है, ठीक है दोस्तों। तो ये क्या होता है आपका, ये आपका होता है सेल्फ सेंटरिंग चक। इसमें सेंटरिंग की आवश्यकता नहीं पड़ती है, इसमें जॉब को केंद्र निर्धारण की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ये स्वतः ही क्या होते हैं, केंद्र का निर्धारण हो जाता है इसमें। इसमें किसी एक स्लॉट में आप क्या डालिए, चक्की डालिए, घुमाने पे तीनों जबड़े क्या होते हैं, एक साथ मोशन करते हैं। अगर आप क्या करें यहाँ पे किसी एक पार्ट में क्या करिए, किसी एक इसमें चक, जो यहाँ पे स्लॉट दिख रहा है इसमें किसी एक जगह पे आप क्या करिए, चक्की लगाइए, ऐसे चक वाली कुंजी लगाइए, तो ये जो तीनों जबड़े हैं दोस्तों क्या कर सकते हैं, तीनों जबड़े मोशन करते हैं, ठीक है। तो ये इसका एडवांटेज है यहाँ पे।
बहुत बढ़िया, ये हो गया दोस्तों आपका। कॉम्बिनेशन चक की बात करें दोस्तों, दोनों का कॉम्बो, दोनों का कॉम्बो मतलब कि फोर जा चक थ्री जा चक, इंडिपेंडेंट मोशन भी कर सके और सेल्फ सेंटरिंग वाला भी हो, तो उसको हम लोग कहते हैं कॉम्बिनेशन चक। ठीक, अगला बात करें अगर हम यहाँ पे कॉलेट चक की, कॉलेट चक की अगर बात करें तो कॉलेट चक के बारे में बताइए सब लोग, अगर किसी को पता है तो कॉलेट चक का बारे, कॉलेट चक के बारे में बताइए, कॉलेट चक के बारे में बताइए सब लोग यहाँ पे कमेंट बॉक्स में बताइए सब लोग। तब तक मैं पानी पी लेता हूँ एक बार इसे। अरे सब बताएंगे शिवम, क्यों टेंशन ले रहे हैं, मैं कह रहा हूँ सब बताएंगे, ठीक है। अभी capston और turret में इसके बारे में सारी चीजें बताएंगे आपको। जब मैं बोल दूं कि Lathe खत्म, उसके बाद अगर आपको लग रहा है कि कोई टॉपिक मिस रह गया तो आप उसके बाद पूछिए आराम से, कोई भी टॉपिक आपके लिए मिस नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ पे इसके बारे में बताइए, कॉलेट चक के बारे में, कॉलेट चक, कॉलेट चक। अगर एक लाइन में यहाँ पे हम लोग लिख दें दोस्तों, छोटे डायामीटर वाले वर्कपीस को पकड़ने के लिए, छोटे डायामीटर वाले वर्कपीस को पकड़ने के लिए कॉलेट का यूज किया जाता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, ये आप जो देख रहे हैं यहाँ पे, ये चीज जो आप देख रहे हैं ना, ये चीज जो देख रहे हैं, इसका ये वाला सिरा क्या किया जाता है, स्पिंडल में लगाया जाता है। उसके बाद, उसके बाद क्या होता है दोस्तों, इस कॉलेट में, इस कॉलेट में क्या करते हैं हम वर्कपीस को माउंट कराते हैं, ठीक है। यही चीज है आपका। अरे सीएनसी मशीन पे नवीन आपने देखा होगा, ठीक है, सीएनसी में टूल के लिए भी इसका यूज होता है। आपने देखा होगा ना, यहाँ पे कोई टूल लगाया जाता है सीएनसी में, जो सीएनसी आपने देखा होगा इसे टूल लगा होता है, इसको भी हम लोग कॉलेट बोलते हैं वहां पे, ठीक है, इसको भी कॉलेट बोलते हैं, ठीक है। वो ये टूल को भी पकड़ने के लिए यूज होता है, ठीक। अब बात करें दोस्तों सेंटर की, तो सेंटर कुछ नहीं है दोस्तों, बस क्या है, हम लोग सेंटरिंग के लिए यूज करते हैं, वर्कपीस को सेंटर देने के लिए, ठीक है। बात करें इस एसेसरीज के बारे में, तो ये क्या होता है, यह खराद का एक मुख्य उपसाधक है, यानी एसेसरीज। इसका उपयोग खराद मशीन पर बहुत बड़ा अगर वर्कपीस है, बहुत लंबा वर्कपीस है, तो उसको पकड़ने के लिए यूज किया जाता है ये।
ठीक, इसके लिए मशीन में दो सेंटर फिट किए जाते हैं। एक केंद्रक को खराद स्पिंडल, खराद स्पिंडल के टेपर्ड होल में लगाया जाता है। यह स्पिंडल के साथ क्या होता है आपका, घूमता है, स्पिंडल के साथ साथ में घूमता है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, लाइव सेंटर बोलते हैं। सर बात क्लियर नहीं हुआ, कोई बात नहीं, हम बता रहे हैं। इधर देखिए, ये आपका हेड स्टॉक हो गया, ये स्पिंडल हो गया, ठीक। एक स्पिंडल में क्या करिए आप लोग, यहाँ पे सेंटर लगा दीजिए। अब ये क्या होता है आपका स्पिंडल घूमता है, ये घूमता है, तो इस नाते इस वाले सेंटर को हम लोग कहते हैं मूवेबल सेंटर, मूवेबल सेंटर। क्यों? क्योंकि ये मूव करता है। और दूसरा जो आपका होता है यहाँ पे, इसको लिख लेते हैं, यहाँ पे कौन सा स्टॉक है, ये हेड स्टॉक। इधर क्या होता है आपका टेल स्टॉक होता है, इधर होता है टेल स्टॉक। यहाँ पे जो सेंटर लगा होता है दोस्तों आपका, इसे हम लोग कहते हैं डेड सेंटर, क्योंकि ये क्या होता है आपका स्थिर होता है, डेड सेंटर, डेड सेंटर, ठीक है। तो देखिए इसका दोस्तों एप्लीकेशन कहाँ कहाँ पे होता है। अब इसका दूसरा केंद्रक जो होता है टेल स्टॉक के स्लीव में, ये जो टेल स्टॉक पीछे दिख रहा है दूसरा सेंटर लगा हुआ है ना, लगाया जाता है। साधारण तौर पर यह केंद्रक जो होता है आपका सेंटर जो होता है वो कार्यखंड के सापेक्ष स्थिर होता है। इस नाते इसको हम लोग क्या कहते हैं, डेड सेंटर बोलते हैं, मृत सेंटर बोलते हैं, ठीक है। इसे मृत केंद्रक भी हम लोग बोलते हैं। तो ये होता है दोस्तों आपका सेंटर। ये कई तरह के होते हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो ये सिंपल सेंटर इसमें आ जाते हैं, एक होता है रिवर्स सेंटर, एक होता है बाल सेंटर, एक होता है टिप्ड सेंटर, एक होता है फ्रिक्शन सेंटर, एक होता है आपका पाइप सेंटर। अगर सिंपल सेंटर की बात करें तो सिंपल सेंटर दोस्तों आपका कैसा दिखता है, सिंपल सेंटर बिल्कुल सिंपल तरीके से दिखता है ऐसे, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं सिंपल सेंटर। और बात करें अगर बाल सेंटर की, तो बाल सेंटर में क्या होता है, जो आगे वाला सिरा होता है कुछ ऐसे बाल रहता है। बाल सेंटर की बात करें तो कुछ ऐसा रहता है। अगर हम बात करें, एक सेकंड एक सेकंड, ये होता है बाल सेंटर, ठीक। अगर बात करें दोस्तों टिप्ड सेंटर की, तो टिप्ड सेंटर क्या होता है, थोड़ा सा ऐसे कुछ टिप्ड होता है, टिप्ड होता है ऐसे, ठीक है। बात क्लियर है इतनी? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो ये इसके कुछ क्लासिफिकेशन है, simple centre, reverse centre, ball centre, tipped centre, friction centre, pipe centre. नाम से ही सारी चीजें हैं दोस्तों, इसमें कुछ अलग नहीं है, ठीक है। जो मेन चीज आपको याद रखना है, क्या याद रखना है, क्या करने के लिए यूज होता है, Lathe machine पे यानी खराद मशीन पे बहुत लंबे लंबे कार्यखंड को पकड़ने के लिए किसका यूज किया जाता है, सेंटर का यूज किया जाता है। इतनी बात सबको क्लियर है?
अरे इतनी बातें सबको क्लियर है, एक बार सब लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, उसके बाद हम लोग आगे बढ़े। आगे बात आती है फेस प्लेट की। ये भी कुछ अलग नहीं है दोस्तों, कुछ भी अलग नहीं है, बस केवल आपका दिखता कैसा है, कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। इधर देखिए सब लोग, अब आगे बात करें अगर हम लोग फेस प्लेट की, फेस प्लेट का यूज अगर किसी कंडीशन में हम चक को यूज नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, अगर मान लीजिए जहां पे चक आपका यूज नहीं हो पा रहा है उस जगह पे हम लोग किसका यूज करते हैं, फेस प्लेट का, ठीक है। देखिए ध्यान से, फेस प्लेट का यूज ऐसे कार्यखंड को पकड़ने के लिए किया जाता है जिसमें, जिसके चक में, जिसमें जिनको चक में या केंद्रकों में पकड़ा जाना संभव नहीं होता है, उस जगह पे हम लोग फेस प्लेट का यूज करते हैं। इसी को थोड़ा सा मॉडिफाई कर देते हैं तो एंगल प्लेट आ जाता है। एंगल प्लेट के केस में क्या करते हैं, हॉरिजॉन्टल वर्क पीस को पकड़ने के लिए हम लोग इसका यूज करते हैं, ठीक। इसका यूज इर्रेगुलर शेप वाली एवं हैवी वर्क पीस को खराद मशीन पर पकड़ने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। इन प्लेटों की एक साइड क्या होती है, रेडियल होती है। कुछ दिख रहा है ना, ये त्रिज्याकार ऐसे दिख रहा है, त्रिज्याकार रेडियल होती है, ठीक है। विभिन्न प्रकार के क्या अलग कटे होते हैं, स्लॉट कटे होते हैं। ये देखिए ना, प्यार प्यार से स्लॉट कटे हैं ऐसे ऐसे, ये जो स्लॉट कटे हुए हैं, ये जो स्लॉट कटे हुए हैं, यही स्लॉट की बात कर रहा है ये यहाँ पे, ठीक है। तो इसका, इसका आपको समझ में आ गया कार्य, कार्य क्या है, मेन वर्क क्या है। अगर एक लाइन में आपको लिखना हो यहाँ पे तो सिंपल सा लिख सकते हैं, जहां, जहां पर चक व सेंटर का यूज संभव नहीं होता है, संभव चक का सेंटर का प्रयोग वर्कपीस को पकड़ने में संभव नहीं होता है, प्रयोग वर्कपीस को पकड़ने के लिए संभव नहीं हो पाता है, वहां पे हम लोग इसका यूज करते हैं, संभव नहीं होता है वहां पे इसका यूज करते हैं, ठीक है। किसका यूज करते हैं हम लोग, इसका यूज करते हैं फेस प्लेट का। ये जो होती है इसकी साइड क्या होती है, रेडियल होती है। इसमें आप लोग देख रहे हैं बहुत सारे स्लॉट कटे हुए हैं, ये स्लॉट्स कटे हुए हैं आपके, ठीक है। कुछ ऐसा आपका मैकेनिज्म होता है ये।
तो ये होता है दोस्तों आपका फेस प्लेट। अगर बात करें एंगल प्लेट की, तो एंगल प्लेट भी बिल्कुल इसी की तरह दिखता है दोस्तों आपका, बस अंतर क्या आ जाता है वहां पे अगर किसी कंडीशन में वर्कपीस को हॉरिजॉन्टल रखना है, ठीक है, वर्कपीस को कैसा रखना है, हॉरिजॉन्टल रखना है, तो इस तरह से ऐसे लगा होता है दोस्तों आपका। अब इस कंडीशन में क्या करेंगे, इसको मॉडिफाई कर देंगे तो वो आपका कहलाता है एंगल प्लेट। तो अगर वर्कपीस को हमको हॉरिजॉन्टल रखना है हॉरिजॉन्टल कंडीशन में, तो उस कंडीशन में हम लोग एंगल प्लेट का यूज करते हैं। लेकिन साथ में रहेगा दोस्तों आपका फेस प्लेट भी, ठीक है, उसके साथ में फेस प्लेट भी रहेगा। तो कोण प्लेट का प्रयोग फेस प्लेट के साथ किया जाता है। इसका प्रयोग ऐसे कार्यखंडों को पकड़ने के लिए किया जाता है जिसकी क्लैंपिंग सतह को हॉरिजॉन्टल रखना हो, हॉरिजॉन्टल रखना हो, हॉरिजॉन्टल। कोण प्लेट जो होती है आपकी कास्ट आयरन की बनी होती है, जिसमें 90 अंश के कोण पर दो मशीन्ड सरफेस मशीन्ड सरफेस बनी होती है तथा दोनों सतह के आर पार छिद्र भी बने होते हैं। देख लीजिए सामने, सबसे अच्छा तो यही है, ये देखिए, ये कुछ ऐसा होता है एंगल प्लेट। एंगल प्लेट कुछ आपका ऐसा होता है, 90 डिग्री के कोण पे होता है। इतने पोर्शन को आप लोग फेस प्लेट बोल सकते हैं, इतने पोर्शन को, ठीक है, ये दोनों का कॉम्बो होता है, ठीक है। ये जो एंगल प्लेट होता है इसमें फेस प्लेट के साथ साथ में इसका यूज किया जाता है। नीचे ये आपको दिख रहा होगा कि इसके यहाँ पे नीचे के साइड में भी वर्क पीस की मशीन सरफेस है, ऊपर के साइड में भी वर्क पीस की मशीन सरफेस है। तो कोण प्लेट का यूज दोस्तों वहीं पे किया जाता है, ठीक है, ये आपका हो गया। फिर बात आती है मैंड्रेल की। मैंड्रेल क्या होता है? मैंड्रेल, बस जनरल इंट्रोडक्शन ले लीजिए। मैंड्रेल का यूज वहां पे होता है जब हमको हॉलो वर्क पीस, क्या करने के लिए, हॉलो वर्क पीस को अगर हमको सपोर्ट प्रोवाइड करना है तो उस कंडीशन में मैंड्रेल का यूज करते हैं। तो मैंड्रेल का प्रयोग खोखले व लंबे बेलनाकार कार्यखंडों को सहारा प्रदान करने के लिए यूज किया जाता है। जैसे कि गियर ब्लॉक हो गया आपका, स्लीव हो गया, बुश हो गया, इन सब के लिए क्या किया जाता है, मैंड्रेल का यूज किया जाता है, ठीक। ये चीज आप लोग ध्यान में मत रखिए, कोई काम नहीं है इसका, बस एक जनरल चीज देख लीजिए कि ये कैसा दिखता है आपका, कुछ ऐसा दिखता है मैंड्रेल। ये जो मैंड्रेल होता है आपका कुछ ऐसा दिखता है। देखिए ध्यान से, यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे दोस्तों, इसमें क्या हो रहा है, यहाँ पे ये जो ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, कैसा ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, ड्रिलिंग का। इसके ऊपर में एक मैंड्रेल लगाया गया है, ठीक है। तो मैंड्रेल का यूज कहाँ पे होता है दोस्तों, एक लाइन में आप लोग लिख लीजिए मैंड्रेल। मैंड्रेल जो होता है ये हॉलो वर्कपीस को सहारा देने के लिए, देने के लिए। ठीक, कितने प्रकार के होते हैं? इतने प्रकार के होते हैं। एक होता है दोस्तों आपका सिंपल मेंड्रल, एक होता है सिंपल मेंड्रल, एक होता है स्टेप्ड मेंड्रल, एक होता है थ्रेडेड मेंड्रल, एक होती है कॉलर मेंड्रल, एक होती है गैंग मेंड्रल। शेप पे सारी चीजें इसके डिपेंड होती हैं। अगर यहाँ पे सिंपल मेंड्रल की बात करेंगे दोस्तों, सिंपल मेंड्रल कुछ ऐसा दिखेगा आपको, ये बिल्कुल सिंपल वाला मेंड्रल है, ठीक है, एकदम सिंपल। लेकिन अगर यही स्टेप्ड हो गया, मतलब कि एक के बाद एक स्टेप ऐसे हैं इसमें, जैसे ये पहला स्टेप हो गया कुछ ऐसा, ठीक है, तो इसको हम लोग कहते हैं स्टेप्ड मेंड्रल। इस तरह से अगर इसमें थ्रेड कटा हुआ है तो थ्रेडेड मेंड्रल, कॉलर लगा हुआ है, एक कॉलर दो कॉलर, तो उसको कहते हैं कॉलर मेंड्रल। गैंग मेंड्रल मतलब कि कॉम्बो वाली बात आ जाती है, ठीक है। बात करें जो अगली बात आती है रेस्ट की। रेस्ट क्या होता है? जैसे आप लोग देखते होंगे गांव पे क्या होता है, एक वो किसका जो मतलब होती है ना ये लकड़ी उकड़ी होती है, उसका एक वो बनाया जाता है, छप्पर बनाया जाता है, ठीक है। तो उसको सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए क्या लगाया जाता है, एक सपोर्ट रेस्ट दिया जाता है, रेस्ट, जिससे कि वो पूरा रेस्ट कंडीशन में रहे। बिल्कुल वही चीज यहाँ पे भी है दोस्तों कि वर्क पीस अगर बहुत लंबा है, वर्क पीस अगर बहुत लंबा है, कितना लंबा है, इतना लंबा है, जैसे ये आपका हेड स्टॉक हो गया, ये हेड स्टॉक हो गया, क्या हो गया, हेड स्टॉक हो गया, ठीक है। इस पे आपका चक लगा हुआ है, स्पिंडल में चक लगा हुआ है। वर्क पीस अगर बहुत लंबा है, कितना लंबा है पता नहीं कितना लंबा है, बहुत लंबा, लेकिन इतना भी लंबा नहीं है कि वो कहाँ तक पहुंच रहा है टेल स्टॉक, मान लीजिए कि वहां पे हम लोग टेल स्टॉक का नहीं यूज कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में, उस कंडीशन में हम लोग क्या कर सकते हैं, बीच में एक प्यार से इसे रेस्ट लगा दें, सपोर्ट लगा दें। इसी सपोर्ट को हम लोग क्या कहते हैं, रेस्ट बोलते हैं। बीच में क्या लगा है, कुछ तो नहीं लगा है कहीं पे। ये क्या होता है दोस्तों आपका रेस्ट, रेस्ट मतलब जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, टेक। टेक समझ में आ रहा है ना, सपोर्ट, बगल में लिख लो सपोर्ट, ठीक है। जिससे देखिए दोस्तों प्रॉब्लम क्या होती है, कुछ आपका ऐसे वर्क पीस है, अब आपको इस पे फेसिंग करना है, आपने क्या किया, टूल को लाया, फेसिंग करना शुरू किया, कुछ ऐसा हो जा रहा है ना, कुछ ऐसा हो जा रहा है, देखिए ध्यान से, जैसे आपने टूल लगाया, फेसिंग करना शुरू किया, ये घूम भी रहा है, आपने उस पर वो टूल लगाया तो क्या किया, कुछ ऐसा हो जा रहा है। उस कंडीशन में क्या किया जाता है, रेस्ट का यूज किया जाता है, रेस्ट का यूज किया जाता है, जिससे क्या होता है, अब मान लीजिए आपका टूल को क्या करना है, यहाँ पे, यहाँ पे अपने टूल को क्या करना है, अपना कार्य परफॉर्म करना है, यानी फेसिंग करना है।
फेसिंग करना है, तो ये रेस्ट क्या करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है और इसको इधर उधर भागने नहीं देता है वर्क पीस को। अब इस पे क्या होती है, आसानी से, अब इस पे क्या होता है, आसानी से हम लोग कार्य कर सकते हैं, ठीक है। कुछ ऐसी ही बात हो रही है, जैसे मान लीजिए कुछ ऐसा है, ये चक है, अब इस चक को मान लीजिए हमने यहाँ पे कर दिया, मतलब ये चक है एक्चुअल में, लेकिन मैंने रेस्ट लगा दिया यहाँ पे, पीछे चक है। अब इस पे क्या कर रहे हैं, मशीनिंग कर रहे हैं, तो ये नहीं भाग रहा है ना इधर उधर, तो इसके लिए रेस्ट का यूज किया जाता है। तो देखिए दोस्तों रेस्ट का कार्य क्या होता है बेसिकली, इधर देखिए टेको का प्रयोग खराद मशीन पर पतले व लंबे कार्यखंडों को सहारा देने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। पतले व लंबे कार्यखंडों में यानी थिन और लंबा कार्यखंडों में यदि खराद के दोनों केंद्रकों को मध्य पकड़कर कटाई कटिंग एक्शन की जाए तो कार्यखंड बीच में नीचे की ओर झुक जाता है, झुक जाता है, जिसके कारण सही बेलनाकार सरफेस हमको नहीं प्राप्त होती है। तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं दोस्तों, रेस्ट का यूज करते हैं, सपोर्ट का। ये दो तरह की होती है, एक होता है स्टडी रेस्ट, एक होता है फॉलोवर रेस्ट, ठीक है। स्टडी रेस्ट दोस्तों आपका कैसा दिखता है, स्टडी रेस्ट दोस्तों आपका कुछ ऐसा दिखता है। देखिए ध्यान से, जो चीज मैंने आपको बताया यहाँ पे आप लोग विजुअलाइज कर लीजिए। आप यहाँ पे देख रहे होंगे दोस्तों ये आपका चक है, चक में वर्क पीस बांधा गया है, इसके सामने एक क्या लगा दिया गया, स्टेडी रेस्ट। इसका नाम होता है दोस्तों स्टेडी रेस्ट। अब ये रेस्ट लगा हुआ, जैसे मान लीजिए ये एक कंडीशन में नहीं लगा है, इस पे हमारा टूल क्या कर रहा है, अपना काम करना चाह रहा है, काम करना चाह रहा है। तो होता क्या है कि ये थोड़ा बहुत बेबलिंग होना शुरू होता है इसमें, मतलब कि ऐसे ऐसे होना शुरू हो गया थोड़ा बहुत, क्या हुआ जब काम चल रहा है तो कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है, तो सही से हमको मशीन्ड सरफेस नहीं मिल पाती है। तो उस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, रेस्ट का यूज करते हैं, सपोर्ट का यूज करते हैं, रेस्ट का यूज करते हैं, रेस्ट का यूज करते हैं, जिससे कि अब वर्क पीस हमारा इधर उधर नहीं भागता है, इधर उधर नहीं भागता है। तो उन सब चीजों के लिए दोस्तों जो यूज किया जाता है आपका रेस्ट का यूज किया जाता है, ठीक। तो ये आपका दोस्तों क्या होता है, स्टेडी रेस्ट होता है। ये आपका देखिए स्टेडी मतलब स्थिर, स्टेडी मतलब स्थिर, मतलब कि ये वाला जो रेस्ट होता है, ये वाला जो रेस्ट होता है स्टेडी रेस्ट, स्टेडी रेस्ट, ये आपका एक जगह पे क्या किया जाता है, रेस्ट कराया दिया जाता है, मतलब इसको एक जगह पे फिक्स कर दिया जाता है, फिक्स, ठीक है। और इसी का ठीक उल्टा होता है आपका फॉलोवर रेस्ट, इसी का ठीक उल्टा होता है ये फॉलोवर रेस्ट, फॉलोवर रेस्ट।
फॉलोवर रेस्ट में क्या होता है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, ये यहाँ पे फिक्स करा दिया गया है, लेकिन फॉलोवर रेस्ट को हम क्या कर सकते हैं, फॉलोवर रेस्ट को टूल के सापेक्ष क्या कर सकते हैं, मोशन भी करवा सकते हैं। जैसे कि अगर आपका टूल मान लीजिए यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है, टूल आपका क्या कर रहा है, यहाँ पे काम कर रहा है, टूल आपका यहाँ पे काम कर रहा है, तो इस रेस्ट को भी हम क्या कर सकते हैं, स्लाइड कर सकते हैं आगे पीछे। किस पे, ये जो यहाँ पे प्लेटफॉर्म बना हुआ है उस पे बेड पे जो गाइडवेज बनी हुई है, उस बेड पे गाइडवेज पे हम क्या कर सकते हैं, आगे पीछे स्लाइड कर सकते हैं, ठीक है, फॉलोवर रेस्ट में। लेकिन स्टेडी रेस्ट क्या होता है आपका, स्थिर होता है। यही चीज यहाँ पे लिखा हुआ दोस्तों, स्टेडी रेस्ट कास्ट आयरन का बना होता है। वो क्या करता है, नीचे जो यहाँ पे गाइडवेज बने होते हैं, इसके नीचे आधार मार्ग बने होते हैं, ठीक है, जो खराद बेड पर गाइडवेज के अनुसार होते हैं। इस टेक को खराद मशीन के बेड पर आसानी से सरकाया जा सकता है तथा किसी भी स्थान पे क्लैंप किया जा सकता है, ठीक है, ये क्लैंप भी किया जाता है, सरकाया भी जा सकता है। इसके ऊपरी भाग को एक सिरे से हिंज कर दिया जाता है। ये जो चीज आप देख रहे हैं दोस्तों, यही चीज है, ठीक है, यही चीज है। ये दोनों कंडीशन में यूज होता है। एक बार करेक्ट कर लीजिए दोस्तों, यहाँ पे ये रेस्ट और मोशन दोनों में किया जा सकता है, रेस्ट व मोशन दोनों में, ठीक है। इसका जो बहुत ज़्यादा यूज होता है इस वाले रेस्ट का, वो फेसिंग ऑपरेशन के लिए ज़्यादा यूज होता है, फेसिंग के लिए, ठीक है। अब बात आती है, कुछ पैरामीटर होते हैं आपके। कटिंग स्पीड क्या होता है, कटिंग स्पीड मैंने आप लोगों को बताया हुआ था कि टूल के वर्क पीस के सापेक्ष जो हमारा टूल मोशन करता है, गति करता है, उस गति को हम कहते हैं कटिंग स्पीड, यानी कि कर्तन गति। क्या बोलते हैं, कटिंग वेलोसिटी मतलब कर्तन गति, कर्तन गति। ये मैंने आपको पढ़ाया हुआ है दोस्तों। इसके लिए फार्मूला मैंने बताया था क्या होता है, B equal to pi D N divided by sixty metre per second, ठीक है, कटिंग स्पीड। फीड क्या होता है ये भी मैंने आपको बताया है कि आपका स्पिंडल क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, आपने कितने एमएम का एक बार में फीड दिया वर्कपीस को टर्न कराने के लिए, तो ये आपका दोस्तों क्या होता है, फीड होता है। फीड कितने प्रकार की होती है, फीड तीन तरह की होती है। एक होता है दोस्तों आपका लॉन्गिट्यूडनल फीड, अरे एक होता है लॉन्गिट्यूडनल फीड, दूसरा होता है आपका ट्रांसवर्स फीड, ट्रांसवर्स फीड, तीसरा होता है आपका एंगुलर फीड, एंगुलर फीड।
अब इधर देखिए दोस्तों ट्रांसवर्स फीड क्या होता है। ट्रांसवर्स फीड जो होता है दोस्तों, ये लॉन्गिट्यूडनल फीड, जैसे ये आपका क्या है, हेड स्टॉक है, इसमें चक लगा हुआ है, इस चक से वर्क पीस बंधा हुआ है, ठीक है। अगर हम क्या कर रहे हैं, अगर हम इस एक्सिस के, इस एक्सिस के इस वाले अलोंग में क्या कर रहे हैं, फीड दे रहे हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं कौन सा फीड कहते हैं, इस फीड को हम लोग कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल फीड। मतलब कि अगर हम लेंथ के अलोंग, ये जो वर्क पीस की लंबाई है उसके अलोंग अगर फीड दे रहे हैं तो उसको हम कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल फीड। और अगर हम क्या कर रहे हैं, उसके परपेंडिकुलर फीड दे रहे हैं, जैसे ये आपका फीड अगर हम ऐसा दे रहे हैं, ठीक है, इस डायरेक्शन में अगर फीड दे रहे हैं, ऐसे अगर फीड दे रहे हैं, ठीक है, इस डायरेक्शन में, तो इस फीड को हम लोग कहते हैं ट्रांसवर्स फीड, ट्रांसवर्स फीड। ये वाला जो फीड दिया जाता है लॉन्गिट्यूडनल फीड, ये टर्निंग में, टर्निंग ऑपरेशन में, टेपर टर्निंग में, टेपर टर्निंग में, सॉरी सॉरी टेपर टर्निंग में नहीं होता ये, टर्निंग में, ठीक है। ये जो आपका होता है दोस्तों आपका फेसिंग में होता है, फेसिंग ऑपरेशन में, फेसिंग ऑपरेशन में, ठीक है। बात करें एंगुलर फीड की, तो एंगुलर फीड जो दिया जाता है दोस्तों आपका एंगुलर फीड, जैसे ये आपका वर्क पीस है, माउंट हो गया इस पे, ये वर्क पीस क्या हो गया, ऐसे माउंट किया गया था। अब इस पे क्या हो रहा है, टेपर टर्निंग ऑपरेशन हो रही है। अब इस पे क्या हो रहा है, टेपर टर्निंग ऑपरेशन हो रहा है, मतलब कि इस पे टेपर काटा जा रहा है, ये टेपर काटा जा रहा है, टेपर काटा जा रहा है, ठीक है। तो इस कंडीशन में जो फीड दिया जाता है उस फीड को हम लोग कहते हैं एंगुलर फीड। ये किसमें दिया जाता है, टेपर टर्निंग में, टेपर टर्निंग में, ठीक। ये तीन तरह की फीड हो गई आपकी। एक बात आती है डेप्थ ऑफ कट की। डेप्थ ऑफ कट क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये आपका ये डी डायमीटर का वर्क पीस है, ये क्या है, डी डायमीटर का वर्क पीस है, डी डायमीटर का वर्क पीस है। अब इसको क्या कर रहे हैं दोस्तों, जब हम टूल लगा रहे हैं, ऐसे टूल इस पे लगा रहे हैं टूल, ठीक, क्या करने के लिए, टर्निंग ऑपरेशन करने के लिए। तो टर्निंग करने के बाद से कुछ ऐसा दिख रहा है, ये टर्निंग के बाद से कुछ ऐसा दिख रहा है, ठीक। जो हम यहाँ पे डेप्थ ऑफ कट की बात करते हैं, अब मान लीजिए इसका डायमीटर कितना हो जा रहा है, स्मॉल डी। तो यहाँ पे अगर हम डेप्थ ऑफ कट की बात करें, डेप्थ ऑफ कट कितना हमने डेप्थ ऑफ कट लगाया, तो ये डेप्थ ऑफ कट आपका यही तो होगा दोस्तों, यही वाला डेप्थ ऑफ कट होगा आपका। तो इसको कहते हैं हम लोग T equal to small D minus capital D minus small D divide by two, ठीक है, डेप्थ ऑफ कट आपका।
कहाँ चले गए सब लोग? अब बात आती है सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक की, जो आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा है और पूछा जा सकता है, turret and capstan lathe. Turret और capston Lathe क्या होता है? तो एक बारी से सब लोग फटाफट से कमेंट बॉक्स में दिल की बौछार कर देंगे, उसके बाद हम इस, इसको पढ़ाते हैं आपको। turret एंड capston Lathe क्या होता है सभी लोग बताइए एक बार फटाफट से कमेंट बॉक्स में। इतनी बातें सबको क्लियर है जो मैंने अब तक पढ़ाया है आपको, एक बार इसे बताइए सब लोग। Depth of cut and transverse feed में डिफरेंट तब क्या है? आशुतोष, फीड और डेप्थ ऑफ कट कैसे आपको सेम दिख गया, एक बारी से हमको भी बताइए। फीड और डेप्थ ऑफ कट आपको सेम कैसे दिख गया? अरे गौरव यार देखो इधर देखो, D minus D by two L, ये तुम मतलब ये टेपर टर्निंग की बात कर रहे हो। अब आधा अधूरा ज्ञान इसीलिए बहुत खतरनाक होता है, ठीक है, चीजों को सही से जान के रखो। आधी अधूरे चीजें, वो टेपर टर्निंग होता है, ठीक है। अगर वहां पे आपको टर्निंग एंगल निकालना है, कितना एंगल का हम टेपर टर्निंग दे रहे हैं, टेपर दे रहे हैं, उस कंडीशन में उसका यूज होता है। एक बार सब लोग बताएंगे, उसके बाद हम आगे बढ़ें। सेमी ऑटोमेटिक Lathe, बहुत बढ़िया, very good very good. Semi automatic lathe, क्या बात है, क्या बात है। और कुछ नाम दे दीजिए। turret एंड capston Lathe. तो बढ़े आगे दोस्तों, बढ़े आगे, थोड़ा सा हम भी रेस्ट कर रहे हैं, तब तक आप लोग जो भी डाउट है पूछ लीजिए उसको। Clear clear, very good very good. For turning out large quantities, हाँ हाँ सही बात सही बात, वेरी गुड। सब अपना अपना व्यू दे रहे हैं, बिल्कुल सही बात बता रहे हैं, ठीक है। अगर हमको, अगर हमको क्या करना है, ध्यान दीजिए यहाँ पे, turret एवं capston Lathe क्या होती है, ये सेमी ऑटोमेटिक Lathe होती हैं। लेथ का क्या होती है, मॉडिफिकेशन। जो lathe machine आपने देखा है उसका मॉडिफिकेशन ये है। इसमें क्या होता है, हम क्या करते हैं दोस्तों, अगर हमको बल्क क्वांटिटी में क्या करना है, वर्क पीस तैयार करना है, बहुत ज्यादा मास प्रोडक्शन करना है, उस कंडीशन में हम लोग किसका यूज करते हैं, उस कंडीशन में turret एंड capston Lathe का यूज करते हैं।
या एक बारी से मान लीजिए, एक बारी से अगर आप लोग मान लीजिए, एक बारी से अगर आप लोग मान लीजिए दोस्तों क्या है कि कैसा कैसा डाउट पूछ रहे हैं सब। अरे शिवम देख लो भाई, इधर देखो तुम, शिवम इधर देखो, एक बारी से डाउट ले लेते हैं उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इधर देखो, इसमें ये वाला सेंटर आपको क्या दिख रहा है, मूव करता दिख रहा है सतीश, सेंटर मूव करता दिख रहा है, तो इस नाते इसको लाइव सेंटर बोलते हैं, ठीक है, घूमने वाला सेंटर बोलते हैं। और जो स्थिर होता है उसको डेड सेंटर बोलते हैं। जो एप्रन होता है दोस्तों आपका एप्रन, एप्रन क्या होता है, ये बिल्कुल बिल्कुल आपके हेड स्टॉक के ठीक ऐसे सामने लगा होता है, यहाँ पे ऐसे हेड स्टॉक के सामने लगा होता है, जो कि क्या करता है, एप्रन के बारे में यहाँ पे लिख लीजिए एक लाइन। एप्रन ये बेसिकली कैरियर्स को, कैरियर्स व कैरियर्स व दोस्तों क्या होता है, turret सैडल, turret को क्या करता है, ये हाथ द्वारा चलाने के लिए लगा होता है, हाथ से चलाने के लिए, turret को हाथ से चलाने के लिए, ठीक है। अगर उसको हम हाथ से ऑपरेट करा रहे हैं तो उस कंडीशन में इसको हम लोग एप्रन बोलते हैं, ठीक है। यही चीज है, वो पहनने वाला एप्रन नहीं है यहाँ पे। अब आते हैं दोस्तों अगले टॉपिक पे हम लोग turret पे, ठीक है। turret ऑन capston Lathe, ये क्या होती है, सेमी ऑटोमेटिक Lathe होती है, सेमी ऑटोमेटिक Lathe machine होती है, जो कि सेंटर Lathe का ही क्या होती है, एक डेवलप्ड फॉर्म होती है, विकसित रूप होती है। इसका योग, इसका यूज कहाँ पे, प्रोडक्शन रेट को अधिक करने के लिए यूज किया जाता है, इसका हाई प्रोडक्शन रेट बढ़ाने के लिए, ठीक है। खरादों पर क्या होता है, अधिकतर क्रियाएं स्वयं ही पूर्ण हो जाती हैं इस इन खरादों पे, और एक क्रिया के बाद एक ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद से अगला टूल क्या होता है, ऑटोमेटिकली आ जाता है। या मान लीजिए आपका वर्क पीस तैयार हो गया, वो कट के बाहर गया, पार्टिंग ऑफ हुआ, फिर से अगला वर्क पीस लोड हो जाता है इसमें, ठीक है। अगली क्रिया के लिए दूसरा टूल क्या होता है, स्वयं ही आगे आ जाता है और अगली क्रिया को क्या करता है, वो पूर्ण करता है, ठीक है, अगली क्रिया को पूर्ण करता है। इस प्रकार सभी आवश्यक क्रियाएं बारी बारी से स्वयं ही पूर्ण होती रहती हैं तथा अंत में तैयार जॉब बार स्टॉक से क्या होता है, स्वयं ही अलग हो जाता है। सर समझ में नहीं आया, हम कहे कोई बात नहीं, थ्योरी तो वैसे भी समझ में नहीं आता। सुनिए ध्यान से, मैं बता रहा हूँ जो आपको। अब सबसे पहले इसका जनरल डायग्राम अगर बात करें तो नीचे आपका क्या होता है, लेग होता है, वो वाला लेग नहीं है जो आपके मन में अब चल रहा है, ठीक है। ये नीचे एक लेग होता है, ऐसे लेग बना लिया आपने। उसके बाद क्या होता है, ये बेड होता है, बेड बना लिया आपने, बहुत बढ़िया, कितना अच्छा बेड बना। इस बेड में क्या, इसे क्या होता है, यहाँ से सामने आप देखेंगे तो फीड रॉड लगी होती है, ऐसे सामने से देखने पर फीड रॉड लगा लिया आपने।
उसके बाद इस एंड पे आपका क्या होता है, हेड स्टॉक होता है, जहां पे चक लगा होता है, चक में वर्क पीस लगी होती है। ये आपका थ्रेड कटा होता है ना, ऐसे थ्रेड फीड रॉड हो गई। बस क्या होता है दोस्तों, अंतर कहाँ पे आ जाता है, देखिए यहाँ पे कैरियज होता है, कैरियज बना लीजिए, कैरेज, ठीक, ये कैरियज होता है आपका, कैरियज पे क्या लगा होता है, ऐसे टूल पोस्ट लगा होता है। बस अंतर क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे इस कंडीशन में एक सैडल होता है, एक सैडल होता है, सैडल के ऊपर कभी-कभी रैम लगा होता है, कभी-कभी नहीं लगा होता है। सैडल के ऊपर में कभी-कभी रैम लगा होता है, कभी-कभी नहीं लगा होता है। और इसके ऊपर आपका लगा होता है टूल पोस्ट, इसके ऊपर लगा होता है टूल पोस्ट। अब होता क्या है दोस्तों, इसमें ध्यान से सुनिएगा सब लोग, होता क्या है कि जब एक बारी बारी से सबका नाम लिख लीजिए, यहाँ पे लेग हो गया, ये बेड हो गया, एक बार समझ लीजिए इसको, ये फीड रॉड हो गई, ये आपका कैरियज हो गया, ये सैडल हो गया, सैडल, ये हो गया रैम, रैम आगे पीछे मोशन करता है, ये भी आपका टूल पोस्ट है, इसमें दो टूल पोस्ट होते हैं, ये वर्क पीस है। अब सुनिए ध्यान से, अब सुनिए ध्यान से, यहां से क्या हो रहा है, जब इस वर्क पीस पे काम हो रहा है, वर्क पीस पे काम हो रहा है, ठीक है, तो होता क्या है, जैसे मान लीजिए इसमें हमने क्या किया, बारी बारी से बहुत सारे टूल लगा दिए। एक आपका लगा हुआ है कौन सा टूल, एक लगा है टर्निंग टूल, एक लगा है दोस्तों आपका ड्रिलिंग टूल, एक लगा हुआ है कौन सा टूल, एक लगा हुआ है ड्रिलिंग टूल, एक ड्रिलिंग टूल लगा हुआ है, एक रीमिंग टूल लगा हुआ है, एक मान लीजिए बोरिंग टूल लगा हुआ है, मतलब छह तरह के टूल लगे हुए हैं, ठीक है। अब इस वर्क पीस पे क्या करना है, हमको कार्य करना है। तो होता क्या है, इस साइड, इस सैडल को हम क्या करते हैं, स्लाइड करते हैं, किस पे, इस गाइड वेज पे। उसके बाद जब ये अपने पोजीशन में आ जाता है तो इस पोजीशन में लाके कर लेंगे हम। उसके बाद इस रैम को आगे पीछे स्लाइड करके, स्लाइड करके क्या करते हैं हम लोग, इस वर्क पीस पे काम करते हैं। जैसे मान लीजिए एक बार आपको क्या करना है, टर्निंग, एक बार टर्निंग करना है, टर्निंग ऑपरेशन परफॉर्म हो गया। उसके तुरंत बाद ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो turret लगा हुआ है, हेक्सागोनल turret, ये जो हेक्सागोनल turret मतलब इसमें छह तरह के टूल लगाए जा सकते हैं। हेक्सागोनल turret है, ये turret क्या करता है, इसको हम, इस turret को हम लोग घुमाते हैं, उसके बाद अगले टूल को लाते हैं, अगला टूल क्या करता है, अपना काम करता है, फिर इसको घुमाते हैं, फिर अगला टूल आता है, अपना काम करता है। तो इस तरह से एक बारी में क्या होता है दोस्तों, बारी बारी से कई सारे ऑपरेशन परफॉर्म करवा सकते हैं। उसके बाद जब हमारा कार्यखंड तैयार हो गया, यानी वर्क पीस तैयार हो गया, वर्क पीस जब तैयार हो जाता है, ठीक है, तो क्या करते हैं, यहाँ पे एक पार्टिंग टूल लगा होता है, पार्टिंग ऑफ टूल, मतलब कि पार्टिंग ऑफ जो टूल होता है, ये टूल क्या करता है, वर्क पीस को, वर्क पीस को क्या करता है, जितना तैयार हो गया उसको काट के अलग कर देता है। इसमें टेल स्टॉक नहीं होता है, मैं बता रहा हूं, तो इसमें सैडल लगा होता है, यहाँ ये टेल स्टॉक यहाँ पे नहीं होता, ठीक है, ये लिख लीजिए यहाँ पे, इसमें टेल स्टॉक नहीं लगा होता है। टेल स्टॉक की जगह पे एक सैडल होता है जिसपे रैम लगा होता है, उस रैम पे क्या होता है, हमारा हेक्सागोनल turret आवश्यकता के अनुसार लगाया जाता है, हेक्सागोनल, ऑक्टागोनल या फिर स्क्वायर, ये सारे इस पे लगाए जाते हैं, ठीक है। जनरल ओवरव्यू देखिए ध्यान से, यहाँ पे इधर देखिए, कहाँ गया, कहाँ गया, अरे कहाँ गया इसका डायग्राम, ये रहा। देखिए दोस्तों कुछ इस तरह से दिखता है ये, इधर देखिए सब लोग, कुछ इस तरह से दिखता है। यहाँ पे देखिए ये पूरा का पूरा मैकेनिज्म क्या है आपका, बेस, ये पूरा का पूरा बेस हो गया आपका, ठीक। उसके बाद ये जो बेड आपको दिख रहा है, बेड में देख रहे होंगे ऐसे गाइडवेज कटा हुआ है, ये दोस्तों आपकी क्या होती है, ये आपका रैम होता है, रैम, ये रैम होता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, सैडल बोलते हैं, सैडल बोलते हैं। ये आपका क्या है दोस्तों, hexagonal turret, hexagonal turret, turret की जगह पे टूल पोस्ट कर लीजिए, नहीं तो कंफ्यूजन होगा turret में और capston में अभी आपको। हेक्सागोनल टूल पोस्ट, ठीक, ये आपका हो गया दोस्तों, आपका एक टूल पोस्ट ये हो गया, ये हो गया चक। अब होता क्या है इसमें, होता क्या है कि एक टूल यहाँ पे मान लीजिए हमने लगा दिया है, एक टूल यहाँ पे लगा हुआ है, एक टूल यहाँ पे लगा हुआ है, एक टूल इधर साइड में, एक टूल इधर साइड में, ठीक। बारी बारी से जब अपना काम कर चुका होता है एक टूल, तो क्या करता है, इसको हम घुमा देते हैं, घुमाने के बाद से अगला टूल आता है, अपना काम करता है। फिर जब ये टूल काम कर चुका होता है, जैसा जिसका जिस तरह से इसको काम करना होता है, उसके बाद फिर दोबारा से घुमाते हैं, अगला टूल आता है, अपना काम करता है, फिर उसके बाद घुमाते हैं, फिर अगला टूल आता है, अपना काम करता है। जब सारी चीजें हो चुकी होती हैं दोस्तों, तो क्या करते हैं हम लोग, उसके बाद से क्या करते हैं, इस टूल पोस्ट पे क्या लगा होता है आपका पार्टिंग टूल। कौन सा tool, parting tool, parting tool. ये पार्टिंग टूल क्या करता है, उस वर्क पीस से जितना पार्ट हमारा तैयार हो गया काट के अलग कर देता है, और वही चीज हमको चाहिए होता है वो चीज हमारा तैयार हो जाता है।
एडवांटेज क्या होता है इसमें, बार बार आपको, जैसे मान लीजिए जनरल lathe machine में आपको एक ऑपरेशन परफॉर्म करना होता था टर्निंग, आपने टर्निंग परफॉर्म कर लिया, उसके बाद अगर आपको ड्रिलिंग करना है तो फिर से क्या करना पड़ता था, टर्निंग टूल को बगल करिए, ड्रिलिंग टूल को तब चलाइए। इसमें ऐसा नहीं होता है, एक बारी से आप क्या कर सकते हैं, बारी मतलब तत्काल तत्काल में तुरंत तुरंत बहुत सारे ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। इस नाते यहाँ पे क्या होता है, मास प्रोडक्शन में अगर हम बात करें, मास प्रोडक्शन में, मास प्रोडक्शन में किसका यूज करते हैं हम लोग, ये जो आपने मॉडिफाइड फॉर्म देखा है मास प्रोडक्शन में, ये दोनों मशीन का हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। अरे सूरज यही तो बनाना है, और क्या होता है फ्री हैंड स्केचिंग, इसके अलावा और क्या होगा फ्री हैंड। अब इससे भी बढ़िया फ्री हैंड चाहिए आपको। इसमें करना क्या है, आप यहाँ पे एक हैंडल बना लीजिए, एक हैंडल यहाँ बना लीजिए, दूसरा हैंडल आप लोग यहाँ पे बना लीजिए, ठीक है। एक में क्या करिए, रैम लगाइए, दूसरे में रैम हटा दीजिए। तो बात करें दोस्तों, ये आपका कौन सा लेथ होता है जिसमें रैम होता है, जिसमें रैम होता है उसको क्या कहते हैं, रैम जिसमें होता है उसको क्या कहते हैं, जिसमें होता है उसे हम लोग कहते हैं capston, capston Lathe. और जिसमें नहीं होता है उसको हम लोग turret Lathe बोलते हैं। इसका अगर आपको टू डी डायग्राम बनाना है दोस्तों तो टू डी डायग्राम भी यहाँ पे है, देख लीजिए इधर से कहाँ गया, ये रहा। ये आपका क्या है, टू डी डायग्राम, जो आपको एग्जाम में बनाना है टू डी डायग्राम, ठीक है, एग्जाम के लिए। अगर ये भी नहीं बना सकते हैं तो जो मैंने बनाया है बिल्कुल आपको वही डायग्राम कॉपी पेस्ट कर देना है, ठीक है, उसके अलावा कुछ अलग नहीं करना है। तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं दोस्तों क्या क्या चीज़ें हैं ये। तो मास प्रोडक्शन के लिए यूज किया जाता है, आवश्यकता अनुसार ये दो तरह के होते हैं। इसमें क्या क्या पार्ट्स होते हैं, वही वही बेड हो गया आपका, गियर बॉक्स हो गया, कैरियज हो गया, सैडल हो गया और एप्रन हो गया, ठीक। उसके बाद बात करें इसमें हम लोग turret और capston Lathe में अंतर कहाँ कहाँ पे आ जाता है, देखिए ध्यान से। turret एवं capston Lathe में टेल स्टॉक के स्थान पे एक turret लगा होता है, turret होता है, ठीक। ये खरादे केंद्रक खराद से इस प्रकार भिन्न होती हैं, इस प्रकार डिफरेंस होती हैं, क्यों कि कैरियज के ऊपर एक स्क्वायर टूल पोस्ट, कैरियज के ऊपर स्क्वायर टूल पोस्ट। हरदेश क्या सो के जगते हो क्या, ऐसे आंख आंख कर करके चलते हो क्या कि जो भी मन में आया पूछ लो। बोल रहे हैं कि turret एंड capston Lathe है, उसके बाद भी कह रहे हो कि सर सर सीएनसी मशीन है क्या ये, क्या ही बात है।
turret भी लगा होता है जिस पर चार अलग अलग टूल एक साथ पकड़े जा सकते हैं, ठीक है। स्क्वायर मतलब चार, चार टूल एक साथ पकड़े जा सकते हैं। कैरियज के पिछले भाग पर एक पश्च टूल पोस्ट यानी रियर टूल पोस्ट लगा होता है जिस पर कि पार्टिंग ऑफ टूल लगाया जाता है। इन खरादों में विभिन्न प्रकार से प्रयोग किए जाने वाले turret छह छह फेस वाले होते हैं जिसको हम लोग हेक्सागोनल turret बोलते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी क्या क्या होती है, एक बारी से आप लोग देख लीजिएगा। अंतर क्या होता है, देखिए turret एवं capston खराद में मुख्य अंतर इसी turret के अवस्थापन यानी लोकेशन का होता है। capston Lathe में क्या होता है, यह turret एक छोटी स्लाइड, एक छोटी स्लाइड पे लगा होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, रैम बोलते हैं, ठीक। जबकि turret में क्या होता है, ये सीधे सैडल पे लगाया जाता है। ध्यान से देखो इधर भाई, मैं जो बोल रहा हूं इस पे सुनो सब लोग, इधर देखो मैंने क्या बोला कि ये जो आपका क्या है यहाँ पे हेक्सागोनल turret है, जो हेक्सागोनल turret है ये किस पे माउंटेड है, रैम पे माउंटेड है। तो इस नाते इसको हम लोग क्या कहते हैं, capston Lathe बोलते हैं। लेकिन अगर ये रैम नहीं है, रैम नहीं है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं turret. अगर इसका आपको टू डी डायग्राम बनाना तो मेरे साथ में बनाते रहिए, देखिए कैसे बनाते हैं इसका टू डी डायग्राम। एक सबसे पहले बेड बनाइए ऐसे प्यार से, बेड तैयार हो गया, बहुत बढ़िया। अब उस पर सो जाइए क्योंकि ठंडी है, सोना भी है। ये हो गया बेड हो गया आपका, ये आपका लेग हो गया, लेग पे आपने बना लिया बेड। इस बेड में क्या क्या होती है आपकी, सामने से देखने पे हमको फीड रॉड दिखती है, फीड रॉड बना लीजिए ऐसे, ये आपकी फीड रॉड ऐसे दिखती है, फीड रॉड बना लीजिए ऐसे ऐसे। इसमें क्या कटे होते हैं, थ्रेड्स कटे होते हैं, थ्रेड्स कटे होते हैं, थ्रेड्स कटे होते हैं, थ्रेड्स कटे होते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फीड रॉड, इसको कहते हैं हम लोग फीड रॉड। ये होता है दोस्तों आपका बेड। बेड किसका बना होता है, यही सारी चीजें आपको लिखनी है दोस्तों। कास्ट आयरन का होता है। फीड रॉड किस लिए यूज होता है, फीड देने के लिए, ऑटोमेटिक करने के लिए, फीड देने के लिए। यही सारी चीजें आपको लिखनी है, कुछ अलग नहीं लिखना। जो मैं थ्योरी दे रहा हूं मैं तो बिल्कुल नहीं कहूंगा पढ़ो उसको, ठीक है। जो मैं समझा रहा हूं बस उसको समझो आप लोग। एक साइड में आपका होता है हेड स्टॉक। इस हेड स्टॉक में क्या होता है, जितनी भी हमारी ड्राइव मैकेनिज्म होती है, ड्राइव मैकेनिज्म लिख लीजिए। ड्राइव मैकेनिज्म किसमें लगी होती है, पूरी की पूरी ड्राइव मैकेनिज्म किसमें लगी होती है आपकी हेड स्टॉक में। यहाँ पे एक स्पिंडल होता है, उस स्पिंडल में चक लगा होता है, चक में वर्क पीस हो गया आपका।
ये क्या होता है, ऐसे घूमता है, ये आपका वर्क पीस है, ठीक। उसके बाद आपके लिए एक कैरियज होता है, यहाँ पे एक कैरियज होता है ऐसे, उस कैरियज में बहुत सारे हैंडल्स लगे होते हैं, ऐसे हैंडल्स लगे होते हैं, ठीक है। इन सबको हम लोग क्या बोलते हैं, बारी बारी से सबके बारे में देखिए। एक होता है दोस्तों आपका क्रॉस स्लाइड, एक होता है कंपाउंड स्लाइड या फीड स्लाइड, फीड रॉड बोल दीजिए, जो भी हैंडल है, ठीक है, बारी बारी से। एक आपका टूल पोस्ट ऐसे होता है, टूल पोस्ट हो गया ये आपका एक टूल पोस्ट, इस पे भी हमारा टूल माउंटेड होता है। इसके पीछे इस साइड में जहां पे टेल स्टॉक होता है, उस टेल स्टॉक की जगह पे आपको एक सैडल बनाना है, एक सैडल बनाना है। उसके बाद उस सैडल पे, उस सैडल पे क्या करना है, उस सैडल पे आपको क्या बना देना है, एक सैडल पे क्या करना बना देना है आपको, सैडल पे बना देना है आपको turret. उस सैडल पे आपको क्या बना देना है, turret बना देना है। तो ये कौन सा turret आपका हो गया, हेक्सागोनल, हेक्सागोनल turret, ठीक। ये आपका क्या है, सैडल है। यहां भी हैंडल बना लीजिएगा। चमकाना है फिगर में, बस आपको चमकाते रहिएगा। जितने पार्ट आपको इसमें लग रहे हैं कि लिख सकते हैं आप लोग, सब लिख दीजिए। आपको जितने पार्ट्स लग रहे हैं लिखने वाले, सारे पार्ट्स के बारे में लिख दीजिए। यही चीज आपकी होती है कौन सी, ये होती है आपकी turret, turret Lathe. ऐसा नहीं है कि यहाँ उसमें बैठ के क्या करना है, 10 से 15 मिनट एक डायग्राम बनाना, उसके बाद पता चले कि यहाँ पेपर ही छूट गया। बस केवल एक ब्लॉक डायग्राम बनाना है, आपको समझाना है कि कैसा दिखता है ये, ठीक है। तो ये होती है दोस्तों turret Lathe. Turret Lathe में क्या होता है, रैम नहीं लगा होता है, लिख लीजिए यहाँ पे। नहीं कुछ लोग अभी सोए होंगे, फिर उसके बाद कहेंगे चल चल समझ में नहीं आया चल, रैम नहीं होता है, ठीक। डायरेक्ट किस पे लगा होता है, सैडल पे लगा होता है। ये हेक्सागोनल turret हमारा यहाँ पे, बस दोनों में अंतर ये है, और भी बहुत सारी चीजें हैं। ये सारी चीजें मैंने बता दी आप लोगों को क्या क्या होती हैं, इनके बारे में देख लीजिएगा। थ्योरी आपको अपने आप से देखना है, मैं नहीं कहूँगा बिल्कुल भी यही चीज़ आप पढ़िए, बस आपको करना क्या है, चीज़ों को समझना है, समझ करके लिखना है। ये मशीन बिल्कुल आपकी कौन सी वाली है, turret वाली है, turret वाली, हाँ ये turret मशीन है, लिख लीजिए यहाँ पे, ये आपकी turret है। इसमें क्या है देखिए, यहाँ पे रैम नहीं है, सीधा यह सैडल पे माउंटेड है, ये सीधा का सीधा सैडल पे माउंटेड है, सैडल पे है, सीधे सैडल पे लगा हुआ है। ये आपका हेक्सागोनल turret है, ठीक है। ये आपका क्या है, यहाँ पे पार्टिंग ऑफ टूल लगा हुआ है, ये चक हो गया, ये हेड स्टॉक हो गया। पीछे आप देख रहे हैं बहुत सारी गियर ड्राइव मैकेनिज्म लगी हुई है, देख रहे हैं इतना सारा हैंडल लगा हुआ है। यही सारी चीजें आप बना दीजिएगा, कुछ अलग नहीं करना आपको, आपका डायग्राम तैयार हो जाएगा। ये होती है turret Lathe. या ब्लॉक डायग्राम बनाना है तो ये बना दीजिएगा। दोनों में अंतर क्या है, यहाँ पे एक हेडिंग लिख लीजिए, डिफरेंस, डिफरेंस।
ये चीज मैं आपको दे दे रहा हूं, आप अपने हिसाब से लिख लीजिएगा, ठीक है। सारी चीजें सेम है, कुछ अंतर नहीं है इसमें, मैंने आपको दे दे रहा हूं, आपको अपने हिसाब से लिखना है, ठीक है। तो असाइनमेंट में ऐड कर दे रहा हूं इसको। होता क्या है कि जब पेपर में आएगा तो पेपर में दस अंतर लिख देंगे, उसके बाद कहेंगे सर मैंने दस अंतर लिखा है, लेकिन डायग्राम कोई नहीं बनाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे यहाँ पे आपको डायग्राम भी बनाना है, लिख लीजिएगा डायग्राम, डायग्राम भी ऐड करना है, ठीक है। जो अगला अंतर आपको करना है वो डायग्राम भी करना है। एक दो आप पॉइंट कम लिखेंगे लेकिन आपको डायग्राम जरूर ऐड करना है। तो ये सारी चीजें आप लोग लिख लीजिएगा। बात करें दोस्तों कौन कौन से ऑपरेशन परफॉर्म किए जाते हैं Lathe machine पे, Lathe machine पे कौन कौन से ऑपरेशन परफॉर्म किए जाते हैं, तो ध्यान से सुनिए सब लोग। बेसिकली अगर हम बात करें तो सबसे पहले होती है, आप लोग देखते होंगे फेसिंग। ये क्या होता है, फेसिंग क्या होता है, फेसिंग जो आपका दोस्तों होता है, फेसिंग जो होता है दोस्तों, फेसिंग जैसे ये वर्क पीस की एक्सिस हो गई, वर्क पीस ऐसे रोटेट कर रहा है, एन आरपीएम से रोटेट कर रहा है, ये टूल हो गया, ये टूल हो गया, ठीक है। टूल ऐसे क्या कर रहा है, टूल अगर वर्क पीस की इस एक्सिस के परपेंडिकुलर क्या कर रहा है, परपेंडिकुलर में क्या कर रहा है, कटिंग कर रहा है, तो इसको हम लोग फेसिंग बोलते हैं, ठीक। टेपर टर्निंग क्या होता है दोस्तों, टेपर टर्निंग आपका कुछ एंगल पे टेपर दे करके हम लोग टेपर टर्निंग करवाते हैं। कंटोर टर्निंग क्या होता है, कुछ हम लोग क्या करते हैं ऐसे कंटोर बनवाते हैं, ठीक है, कंटोर ऐसे प्रोफाइल जनरेट करवाते हैं। फिर आपकी बात आती है फॉर्म टर्निंग की, तो फॉर्म टर्निंग कुछ ऐसे होती है, इसमें फॉर्मिंग टूल का यूज किया जाता है और फॉर्मिंग टूल कुछ ऐसा होता है। इसको क्या करते हैं, जैसे हमारा जो turret होता है उस turret में बांध करके क्या करते हैं, उसको ऐसे कर पकड़ लेते हैं यहाँ पे, ठीक। उसके बाद ये जो वर्क पीस रोटेट कर रहा होता है उसको वहां पे अटैच टच कराए रहेंगे, टच कराए रहेंगे, बारी बारी से फीड देंगे, फीड देंगे, फीड देंगे। और क्या होता है इस तरह से, जब जैसे मान लीजिए शुरुआत में वर्क पीस ऐसा है, ठीक है, अब हमने क्या किया, अपना जो टूल था कुछ ऐसा बनाया, उस टूल को हमने क्या किया, टूल पोस्ट पे माउंट कर दिया। उसके बाद ले जाके हम क्या कर रहे हैं, इस पे चिपका दे रहे हैं। अब ये क्या कर रहा है दोस्तों, इस ये घूम रहा है, तो धीरे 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 क्या होगा, कुछ इस शेप में ये वर्क पीस भी तैयार हो जाएगा। तो इसे हम लोग कहते हैं फॉर्म टर्निंग। एक चीज होता है चैम्फरिंग, एक चीज होती है दोस्तों चैम्फरिंग, ये कुछ ऐसा समझ लीजिए कि यहाँ ये टेपर टर्निंग की ही तरह होती है, लेकिन ये जो चैम्फरिंग दी जाती है वो बहुत ही छोटी दी जाती है। चैम्फरिंग जो होती है बहुत ही छोटी दी जाती है, ठीक है, चैम्फरिंग जो होती है बहुत ही छोटी दी जाती है, ठीक है, कुछ ऐसा रहता है, ये चैम्फरिंग होता है।
Lathe machine में और भी बहुत सारे ऑपरेशन है, जैसे कट ऑफ हो गया, इसे हम लोग कहते हैं पार्टिंग ऑफ। पार्टिंग ऑफ मतलब कि जैसे ही हमारा वर्क पीस तैयार हो गया उसको पार्ट ऑफ करके अलग कर देते हैं। उसके बाद एक होता है थ्रेडिंग। थ्रेडिंग में क्या होता है दोस्तों, थ्रेड काटे जाते हैं, थ्रेड्स, ठीक, थ्रेड काटे जाते हैं। बोरिंग में क्या होता है, पहले से जो ड्रिलिंग हो चुका होता है उसको हम बोरिंग करते हैं। ड्रिलिंग में क्या होता है, ड्रिल टूल लगा करके हम लोग क्या करते हैं, होल्स बनाते हैं। होल बनाने में और होल को क्या करने के लिए, री होल करने के लिए, मतलब होल को और बड़ा करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, बोरिंग करते हैं। एक ऑपरेशन और होता है दोस्तों आपका नर्लिंग। नर्लिंग जैसे आप देखते होंगे आपके घर पे जो फर्श बना हुआ है, फर्श, वो फर्श क्या होता है, जैसे आप देखते होंगे बहुत स्मूथ नहीं रखा जाता कभी कभी, कुछ क्या होता है उस पर लाइंस खींच दी जाती हैं, लाइंस। जैसे ये आपका मान लीजिए फर्श है, ठीक है, फर्श है, घर का फर्श है, तो उस फर्श पे क्या किया जाता है, कुछ ऐसे लाइंस खींच दिया जाता है, लाइंस खींच दिया जाता है, लगातार ऐसे लाइंस खींचे रहते हैं ना, लाइंस, इसी को हम लोग बोलते हैं नर्लिंग। ये ऐसा इसलिए किया जाता है जिससे वर्क पीस में जो ग्रिपिंग हो, ग्रिपिंग, ग्रिपिंग वो बनी रहे। या आपने देखा होगा जो ट्रेन का, जो ट्रेन का हैंडल होता है, ट्रेन जब आप ऐसे पकड़ के चढ़ते हैं ऊपर तो उसमें देखते होंगे कुछ ग्रिपिंग के लिए सरफेस कुछ रफ दिखाई देता है। वो जो चीज बनता है दोस्तों आपका किससे बनता है, नर्लिंग से, नर्लिंग से, नर्लिंग ऑपरेशन से, ठीक है। इसके लिए नर्लिंग टूल का यूज किया जाता है। तो ये था दोस्तों आपका कंप्लीट lathe machine, ठीक है। जितनी चीजें मैंने पढ़ानी थी सारी चीजें मैंने पढ़ा दिया है। अब इसमें क्वेश्चंस की भी बात कर लेते हैं दोस्तों, क्या क्या पूछे जा सकते हैं आपसे, तो सब क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं, क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लिखिए यहाँ पे, सेंटर लेथ, सेंटर लेथ पर, सेंटर लेथ पर टिप्पणी लिखिए, सेंटर लेथ पर टिप्पणी लिखिए। दूसरा क्वेश्चन अगर बात करें क्या पूछा जा सकता है आपसे, फीड क्या होता है, फीड क्या होता है, उसके प्रकार बताइए, उसके प्रकार बताइए। और डायग्राम तो सब में बनेगा, डायग्राम अगर आपने छोड़ दिया तो फिर समझिए कि 50% नंबर तो आपका वैसे चला गया, तो 5 नंबर का क्वेश्चन 2.5 नंबर वैसे चला गया आपका। हाँ बहुत बढ़िया सचिन, नट बोल्ट पे भी किया जाता है चैम्फरिंग, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन अगर इससे बात करें हम लोग, तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो लेथ एसेसरीज क्या होती है, लेथ एसेसरीज, क्या होती हैं, क्या होती हैं, टिप्पणी लिखिए इन पर। ठीक, एक क्वेश्चन यहां से और बन सकता है आप लोगों से, कौन सा महा महत्वपूर्ण सवाल है ये दोस्तों, महत्वपूर्ण नहीं महा महत्वपूर्ण, most important, capstan and turret lathe, turret lathe का वर्णन वाल का वर्णन ऑब्लिक डिफरेंस, ये दो क्वेश्चन ऐसे बन सकते हैं, डिफरेंस। इसके अलावा एक क्वेश्चन इसमें और ऐड ऑन कर दे रहे हैं दोस्तों, वो क्वेश्चन क्या है, कभी कभी मान लीजिए पूछ लेता है कि सेंटर Lathe हो गया, ये हो गया, हाँ, various operation, various operation on lathe, कौन कौन से ऑपरेशन होते हैं। तो बीस डायग्राम आपको क्या करना है, सारी चीजें एक्सप्लेन करनी है जो यहाँ पे आपने देखा। तो ये है दोस्तों आपके लिए जो क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। जितने भी ऐड करना चाहें आप लोग कर सकते हैं। जैसे मैं बता दूं आपको, अगर आपको करना है टर्निंग हो गया, टेपर टर्निंग हो गया, दस ऑपरेशन दिखा सकते हैं आप लोग आसानी से, कोई ऐसा वो नहीं है। टेपर टर्निंग, फेसिंग, चैम्फरिंग, और क्या बता सकते हैं आप लोग, knurling, grooving, parting, parting off, और भी हैं जैसे कि जो ड्रिल मशीन से परफॉर्म किया जा रहा है ड्रिलिंग, जो ड्रिल लगा के किया जा रहा है drill tool, drilling, boring, reaming, बहुत सारे हैं, इसके बारे में आप लोग कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो अब एक बारी से सब लोग बताएंगे, क्या किसी को भी किसी तरह का कोई भी डाउट, कोई समस्या, कोई परेशानी, जितनी चीजें मैंने आपको पढ़ाई है Lathe machine से रिलेटेड कुछ भी हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। और अगर आपको लग रहा है कि कोई टॉपिक मिसिंग है तो वो भी बताइए, उसको भी ऐड कर देते हैं इसी वक्त। एक बारी से सब लोग बताइए, क्या किसी को कोई भी doubt? Thank you so much Naveen, Hridesh.
तो इतनी बातें सबको क्लियर है दोस्तों। Very good very good very good. तो जो आपकी अगली क्लास होगी वो होगी तेरह है आज, पंद्रह तारीख को सुबह में, पंद्रह तारीख को सुबह में आपकी अगली क्लास होगी मिलिंग की, जो आपका अगला चैप्टर है, ठीक है। बहुत बढ़िया। लेक्चर के साथ साथ में डेटा भी <laughs> कोई बात नहीं शिवम, डेटा जरूरी है या पढ़ाई जरूरी है? कॉलेट चक बता दें गौरव, कोई बात नहीं, देख लीजिए इधर कॉलेट चक, ये रहा कॉलेट चक, ये रहा कॉलेट चक, ठीक है। इधर देखिए त्यागी जी, कॉलेट चक का यूज कहाँ पे होता है? कॉलेट चक का यूज ध्यान से सुनिए। जैसे मान लीजिए आपके पास में क्या है, वर्कपीस, वर्कपीस का डाया इतना है, ठीक है, वर्कपीस का डाया कुछ बड़ा है, ठीक। अगर मान लीजिए आपका वर्कपीस इस पेन के इतना पतला है, इस पेन के इतना पतला है, तो उस कंडीशन में, उस कंडीशन में अगर आपको इस वर्कपीस को होल्ड करना है तो आप क्या करेंगे, अपने डिजायर्ड चॉइस के अनुसार चक लेके आएंगे। तो उस कंडीशन में जिस चक को आप लेके आते हैं उस चक को हम लोग बोलते हैं, उस चक को हम लोग बोलते हैं कॉलेट चक। मतलब कि कॉलेट चक का जो यूज होता है छोटे व्यास वाले, छोटे डायामीटर यानी कम डायामीटर वाले लिख लीजिए, कम व्यास वाले वर्कपीस को पकड़ने में, कम व्यास वाले वर्कपीस को पकड़ने में, होल्ड करने में। और जितने लोग इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हो ना, इस चीज को सब लोग तैयार रखना। जितने भी लोग इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हो, प्लेसमेंट की तैयारी कर रहे हो, ये जो चैप्टर्स चल रहे हैं आपके production technolgy वाले, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है, क्योंकि इन्हीं सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे आपके इंटरव्यू में। दो चैप्टर कंप्लीट, हाँ दो चैप्टर कंप्लीट हो गया नवीन। तो इतनी बात सबको क्लियर है। <clears throat> कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, डेटा खत्म हो गया, फिर से रिन्यू कर लेना। स्मॉल वर्क पीस आया, वेरी गुड सतीश। तो ठीक है दोस्तों, सेशन को एंड करें, सेशन को एंड करते हैं। सर एक टॉपिक छूट गया, Lathe machine पर टेपर बनाने की मेथड डिस्क्राइब करिए। अच्छा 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 अच्छा, तीन मेथड्स होते हैं, बता दे रहे हैं। कंपाउंड स्लाइड मेथड होता है एक, जो पूछता है, अगर पूछ लेगा कभी तो कंपाउंड स्लाइड मेथड के बारे में आप लोग लिख दीजिएगा, ठीक है। टेपर टर्निंग करने की विधि है वो, ठीक है।
चलिए उसको असाइनमेंट में ऐड, ऐड कर दे रहे हैं आपके लिए, सबके लिए असाइनमेंट में ऐड कर दे रहे हैं, उसको कर लीजिएगा। एक चीज़ छूटा है, वो छूटा नहीं है, मिसिंग हो गया, थोड़ा सा लिख लीजिए यहाँ पे, taper turning, taper turning method, जिसमें आपका दोस्तों होता है कंपाउंड स्लाइड विधि, यही महत्वपूर्ण है आपके लिए कंपाउंड स्लाइड मेथड, ठीक है, यही पूछता भी है ज़्यादा, कंपाउंड स्लाइड मेथड, ठीक है। उसमें होता क्या है, जो आपने turret देखा है दोस्तों, turret को क्या करते हैं, थोड़ा सा इंक्लाइन कर देते हैं, आपका जो कंपाउंड स्लाइड होता है, जैसे यहाँ पे जो देखते होंगे आप लोग, ये जो आपका कंपाउंड कैरिएज हो गया ना, कैरिएज, इस कैरिएज को क्या करते हैं, थोड़ा सा जितने एंगल पे हमको क्या करना होता है, शिफ्ट करना होता है, उस कंपाउंड स्लाइड को उतने एंगल पे हम लोग इंक्लाइन कर देते हैं। और ये जो टूल होता है दोस्तों हमारा, अब टूल क्या करता है, ये, ये टूल क्या करता है, कुछ एंगल पे मोशन करता है, ठीक है, कुछ एंगल पे मोशन करता है। तो इस तरह से ये कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म होता है दोस्तों, आपका टेपर टर्निंग परफॉर्म होता है, ठीक है। तो ये असाइनमेंट में ऐड कर दे रहे हैं। कॉलेट चेक ड्रिलिंग मशीन में भी यूज होता है, हो सकता है, क्यों नहीं यूज हो सकता है भाई, वर्क पीस छोटा है तो बिल्कुल यूज कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि अगर उसका यूज आपको जानना है तो आप देखते होंगे जो गन के बैरल होते हैं, गन के बैरल, ठीक है सर, ये गन पे क्यों आ गए, इसमें मैंने काम किया हुआ दोस्तों इस इंडस्ट्री में, ठीक है। गन के जो बैरल्स बने होते हैं, उन गन के बैरल्स को बनाने के लिए भी क्या किया जाता है, ये जो आपने बोला है ना कॉलेट चक, कॉलेट चक, वो भी यूज़ किए जाते हैं कभी कभी, ठीक है। बहुत अगर छोटा बैरल है तो वहाँ पे यूज़ किए जाते हैं, ठीक ठीक। जो महत्वपूर्ण है सचिन वही बता रहे हैं कि कंपाउंड स्लाइड मेथड थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये ज़्यादा पूछता है। अरे शिवम एक ही कमेंट कितनी बार लिख रहे हो। तो एंड करें सेशन को दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और जो चीज़ मैं पढ़ा रहा हूँ उसको क्लास में ही ख़त्म करते रहिए, दोबारा इसको पढ़ने वाली वो मत रखिए, ठीक है, क्योंकि ये जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पे बैठने वाला है, यहाँ पे बैठने वाला सीधा, इसको ये नहीं कि यहाँ हमको रट रट के याद करना है, क्योंकि यहाँ पे जो रहेगा उसी को आपको लिखना भी है, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं कल, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.